हेलो एवरीवन, तो देखो बच्चे स्टार्ट करते हैं हम लोग चैप्टर नंबर थ्री, है ना, जो कि हम लोग पढ़ रहे थे क्लास एलेवेंथ की physics basic to advance series ही हमारा चल रहा था, ठीक है। और हम लोग आ चुके हैं यूनिट नंबर टू में, दैट इज़ काइनेमेटिक्स में। अब बात समझो, इस काइनेमेटिक्स में आपको एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग दो चैप्टर पढ़ने हैं, तो जिसमें आपका जो चैप्टर नंबर थ्री है, यानी कि जो फर्स्ट चैप्टर है काइनेमेटिक्स का, जो फर्स्ट पार्ट है वो है मोशन इन स्ट्रेट लाइन, और काइनेमेटिक्स का जो सेकेंड पार्ट है वो है मोशन इन प्लेन। तो फिलहाल अभी हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं motion in straight line, that mean chapter number three. अब देखो, अगर आपको एग्जैक्टली समझना है कि आखिर ये मोशन इन स्ट्रेट लाइन में हम लोग क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं, तो अगर आपको ये टर्म अगर समझ में आ जाएगा कि what is the meaning of kinematics, ये काइनेमेटिक्स का ये किसका पार्ट होता है, ये किसके अंडर में आता है, तो अगर आपको ये सारी चीज़ें अगर समझ में आ गई तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि आखिरकार हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या है। इतनी बात क्लियर है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि काइनेमेटिक्स क्या है और ये भाई काइनेमेटिक्स हमारा जो है वो किसके अंडर में आता है। Okay, so my name is Dilshad Siddiqui and I welcome all of you to our channel Round Table Study. तो आपको पता है क्या करना है, आपको पेन और कॉपी निकाल लेना है और मेरे साथ नोट्स बनाते चलना है। देखो, सबसे पहले देखो, अगर हम बात करें भाई कि हमारा ये जो काइनेमेटिक्स वर्ड है, है ना, तो काइनेमेटिक्स वर्ड बेसिकली आया कहाँ से, तो हम इसके पहले एक वर्ड यूज़ करते हैं मैकेनिक्स, है ना। सबसे पहले आपको ये वर्ड याद रखना है, मैकेनिक। अब ये मैकेनिक्स क्या है, सारी की सारी जो ओरिजिन हुई है वो काइनेमेटिक्स की जो ओरिजिन हुई है वो मैकेनिक्स से ही है। मैकेनिक्स देखो होता क्या है कि एक साइंस की ऐसी ब्रांच समझ लो जिसमें हम जो है किसी ऑब्जेक्ट की मोशन या किसी ऑब्जेक्ट की रेस्ट से रिलेटेड चीज़ हम जो है ऑब्जेक्ट को क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। तो ऐसे कह सकते हैं कि it is the branch of science which deals with study of motion या रेस्ट ऑफ ऑब्जेक्ट। मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है, ठीक है, मोशन में है और रेस्ट में है, और अगर हम उसकी स्टडी कर रहे हैं, अगर हम उसकी स्टडी कर रहे हैं तो ये हमारा जो पोर्शन आता है वो हमारा मैकेनिक्स के अंडर में आता है। अब ध्यान से मेरी बात समझना। अब क्या हुआ कि फर्दर मैकेनिक्स को फिर से तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। समझना बात को, मैकेनिक्स को क्या किया गया सर, तीन पार्ट में फर्दर फिर से फिर से इसे क्या कर दिया गया, डिवाइड कर दिया गया। पहला पार्ट जो बताया गया वो बोला गया स्टैटिक्स। क्या बोला गया, स्टैटिक्स। आपने एक, जब आप क्लास टेंथ में होगे तो आपने एक टर्म पढ़ा होगा स्टैटिस्टिक्स, वो मैथ्स में आपने पढ़ा था, याद है क्या, जिसमें आप डेटा की बात करते थे, मीन मोड मीडियन मीडियन की बात करते थे, इस तरीके की चीज़ों की आप बात करते थे स्टैटिस स्टैटिस्टिक्स के अंदर में। लेकिन ये स्टैटिक्स है वो अलग था, वो स्टैटिस्टिक्स था, और ये क्या है, ये स्टैटिक है। स्टैटिक का मतलब क्या होता है कि कोई भी चीज़ अपनी करंट पोजीशन पर क्या हुई हो, रुकी हुई हो, रेस्ट में हो। ओके, दूसरा हमारा जो पार्ट है जिसमें हम लोग स्टडी करेंगे काइनेमेटिक्स के बारे में, ये वही आपका टर्म है काइनेमेटिक्स।
काइनेमेटिक्स, ठीक। दूसरी हम लोग मतलब कि मैकेनिक्स के अंडर में दूसरी चीज़ क्या आती है, काइनेमेटिक्स। और तीसरी चीज़, चलो हम अभी हम सारी चीज़ों को डिस्कशन करते हैं बारी बारी से। और तीसरी जो चीज़ आती है वो आती है डायनामिक्स। तो अब आपको समझ में आ गया कि इस मैकेनिक्स के अंडर में तीन पार्ट हैं, ठीक है। स्टैटिक्स, एक आप, एक आपका सॉरी, एक आपका स्टैटिक है, एक आपका काइनेमेटिक्स है और एक आपका डायनामिक्स है। तो आपको समझ में आ रहा है कि आपको ये वाला पोर्शन पढ़ना है, that means ये काइनेमेटिक वाला पोर्शन पढ़ना है। अब मैंने आपको स्टैटिक्स का मतलब बताया। स्टैटिक्स का मतलब क्या होता है कि ऑब्जेक्ट आपकी कैसी हो, रेस्ट में। भाई स्टैटिक का मतलब ही क्या हुआ, रेस्ट में, ठीक है। That means हम इसमें क्या डील्स करते हैं, हम इसमें करते हैं deals with object at rest. Object हम, ऑब्जेक्ट को हम कैसे कंसीडर करके चलते हैं, रेस्ट में मान करके चलते हैं। That means हम इसमें स्टैटिक्स, हम इसमें स्टैटिक्स के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें देखो काइनेमेटिक्स में, तो काइनेमेटिक्स में बेसिकली भाई काइनेमेटिक्स का मतलब क्या कि हमारी जो बॉडी है वो मूव करने लगे, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या, देखो काइनेमेटिक्स में भी बॉडी मूव करती है, इसमें भी बॉडी क्या करती है, इसमें भी बॉडी क्या करती है, मूव करती है, और डायनामिक्स में भी बॉडी क्या करती है, मूव करती है। तो सर फिर दोनों में फ़र्क क्या है? हम फिर सर इसको काइनेमेटिक्स के या फिर हमें हम इसे डायनामिक्स क्यों नहीं बोल रहे हैं? देखो अब होता क्या है, बॉडी तो मूव करती है, लेकिन बॉडी के मूव करने का रीज़न क्या है, उसका कॉज क्या है, हम इसकी स्टडी नहीं करते। बात समझ रहे हो? तो कहने का मतलब क्या है कि स्टडी, कह सकते हैं कि study of object, study of object और कह सकते हैं ऐसे without considering, without considering cause of motion, without considering cause of motion. मतलब कि भाई हमें इसमें मोशन कैसे हो रहा है, आप इतना फोर्स लगा रहे हो, कितना फ्रिक्शन क्रिएट हो रहा है, क्या लग रहा है, कितना फोर्स लगा करके आप इसे मूव करा रहे हो, हमें इनसे मतलब नहीं है। मतलब कि अब आपको एक बात साफ-साफ समझ में आ गई कि जब आप काइनेमेटिक्स पढ़ रहे हो, यानी कि जब आप मोशन इन स्ट्रेट लाइन वाला जब चैप्टर पढ़ोगे, तो इसमें आपको कहीं भी फोर्स से रिलेटेड चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी ही नहीं। इसमें आपको मिलेगी वेलोसिटी, इसमें आपको मिलेगी डिस्प्लेसमेंट, इसमें आपको मिलेगी स्पीड, इसमें आपको मिलेगी एसेलरेशन। बात आ रही समझ में? ये सारी चीज़ें मिलेंगी, है ना। जो आप, जो, जो आपके जो तीन इक्वेशन होते थे, v is equal to U plus A T, S is equal to U T plus half A T square, V square is equal to U square plus two A S, तो ये सारी चीज़ें इनमें हमें, हमें इस चैप्टर में देखने को मिलेंगी। आ रही है मेरी बात समझ में? मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ, है ना, ये बात आपको समझ में आ रही है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें, मतलब मोशन से रिलेटेड आपको जितने भी आपने फॉर्मूले पढ़े हैं, क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा, याद करो, आपने तीन इक्वेशन पढ़ा था, आपने कैसे डेरिवेशन पढ़ा था, ग्राफिकल मेथड के थ्रू आपने डेरिवेशन पढ़ा था, तो वो सारी चीज़ें बच्चे लोग इस, इस वाले चैप्टर के अंडर में आने वाली है। तो अब ऐसी बात है, आपको फ़र्क पता चल गया कि काइनेमेटिक्स में हम ऑब्जेक्ट के मूवमेंट की स्टडी तो करते हैं, लेकिन उसके मूवमेंट का रीज़न क्या है हम इसके बारे में नहीं जानना चाहते, ठीक है। लेकिन डायनेमिक्स ऐसा नहीं करता। डायनेमिक्स क्या बोलता है कि ठीक है, हम ऑब्जेक्ट के मोशन की स्टडी तो करेंगे, लेकिन वो किस रीज़न से मूव कर रहा है, उसके ऊपर कितना फोर्स लग रहा है, उसके ऊपर कितना वर्क हो रहा है, हम इन सब चीज़ों की भी क्या करते हैं, डायनेमिक्स के अंडर में हम इन सब चीज़ों की भी स्टडी करते हैं। तो डायनेमिक्स में हम क्या कर सकते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि स्टडी ऑफ मोशन, ठीक है, यहाँ पर स्टडी ऑफ मोशन, यहाँ पर आप मोशन कर लें, स्टडी ऑफ मोशन, ठीक है, study of motion of object, है ना, ये सेम सेम कर लेना ऐसे तरीके से, study of motion of object taking into, ये कह सकते हैं taking into consideration of cause of motion, ये कह सकते हैं ना कि, अ, taking into consideration, consideration of cause of motion, ठीक है। तो इसमें मोशन की हम जो है मोशन किसकी वजह से हो रहा है, हम इसकी स्टडी करेंगे डायनेमिक्स के अंदर। लेकिन आपको समझ में आ गया कि आपका चैप्टर क्या है, आपका चैप्टर है ये वाला, क्लियर है बात। तो आपको ये वाली चीज़ें पढ़नी है इनकी, और अभी हम इनकी बात नहीं कर रहे हैं। क्लियर हुई बात, ठीक है। हम इसमें कोई भी फोर्स का डिस्कशन नहीं करेंगे, मेरी बात समझ लो। आप इसमें क्या पढ़ोगे, आप इसमें जो है पढ़ोगे, आप इसमें डिस्टेंस के बारे में पढ़ोगे, डिस्टेंस रिलेटेड न्यूमेरिकल्स पढ़ोगे, आप इसमें डिस्प्लेसमेंट के बारे में पढ़ोगे, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट के बारे में पढ़ोगे, इसमें आप फिर जो है स्पीड के बारे में पढ़ोगे, इसमें वेलोसिटी के बारे में पढ़ोगे। आ रही बात में मज़ेदार चैप्टर है, कुल मिला जुला कर एकदम मज़ा आ जाएगा आपको। इसके न्यूमेरिकल तो बड़े गजब के हैं, ठीक है। हम लोग वही बेसिक से एडवांस की तरफ जाएंगे, don't worry, tension नहीं लेना, बहुत ईजी है इसके न्यूमेरिकल, सारी चीज़ें इसलिए बहुत ही इसका सिंपल सा इसका कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट नहीं समझा तो फिर कुछ नहीं लगा पाओगे। अभी पता है जब आप जब ये वाला जब इक्वेशन यूज़ करोगे, v is equal to U plus, U plus A T वाला जब आप फॉर्मूला अप्लाई करोगे, है ना, जो तीन इक्वेशन इसके जो इक्वेशन है equal to U T plus half T, इसमें फिर जब जब ये जब ग्रेविटी वाला जब फॉर्मूला अप्लाई करोगे, कोई बॉडी जब ऊपर से नीचे गिरती है, नीचे से ऊपर जाती है, तो एच को कब प्लस में लेना होता है, एच को कब माइनस में लेना होता है, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसकी वजह से बहुत सारे जो ऑप्शन है वो मैच करते हैं, लेकिन फिर भी वो गलत हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट बच्चों को पता नहीं होता कि कब माइनस लेना है, कब प्लस लेना है। हम वो नहीं कह रहे हैं कि जी जी अगर नीचे जा रहा है तो प्लस होगा, जी ऊपर जा रहा है तो ये मेरे ख्याल से मोस्टली सारे बच्चों को पता होता है कि अगर आप किसी पत्थर को ऊपर फेंक रहे हो तो जी उसमें आप कैसे लेते हो, निगेटिव लेते हो, पर कोई अगर पत्थर अगर नीचे से ऊपर की तरफ, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ ड्रॉप हो रहा है तो उसका जी आप कैसे लेते हो, पॉजिटिव लेते हो, ये सभी बच्चों को पता है। लेकिन इसमें कुछ और भी चीज़ें होती हैं जो हाँ जहाँ पर बच्चे जो है गड़बड़ी कर देते हैं। ठीक, समझ में आई बात, क्लियर है? चलो, है ना। तो इसमें हम लोग एक्सेलरेशन, हम लोग ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे, हम लोग इसमें एक्सेलरेशन की बात करेंगे। यही तो हमारा चैप्टर है काइनेमेटिक्स में, यानी कि study in, sorry motion in straight line. Start किया जाए। चलो, तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि आखिर ये, अ, मोशन होता क्या है। ठीक है भाई, देखो हम लोग मोशन की बात कर रहे हैं ना, हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, मोशन की बात कर रहे हैं।
चलो सिंपली अगर हम आपसे बच्चे लोग अगर आपसे पूछें कि सर मेरे को बताओ मोशन क्या है, जैसे मान लो आप अभी अपनी जगह बैठ करके पढ़ रहे हो, तो आप खुद के लिए कैसे हो? रेस्ट में हो, बिल्कुल रेस्ट में हो। क्यों रेस्ट में हो? क्योंकि आपने क्या किया है कि टाइम तो आपका बीतता गया है, ठीक है, एक सेकेंड हुआ, दो सेकेंड हुआ, तीन सेकेंड हुआ, चार सेकेंड हुआ, लेकिन आपने अपनी जगह नहीं छोड़ी। आप जिस जगह पर बैठे थे पाँच मिनट पहले, पाँच मिनट बाद भी उसी जगह पर बैठे हो। That means आपने अपनी पोजीशन में चेंज नहीं किया। वर्ड मेरी बात को, वर्ड्स को ध्यान से समझो, पोजीशन में चेंज नहीं किया। तो मोशन क्या होता है? अगर कोई ऑब्जेक्ट अपने पोजीशन में चेंज करता है किसी टाइम के साथ, ठीक है, तो ये जो पोजीशन में चेंज होने का जो फिनोमिना है इसी को हम लोग कहते हैं मोशन। आ रही बात समझ मेरी, ये बात क्लियर हुई? तो हम क्या कह रहे हैं सर आपसे कि what is exactly motion. ये देखो छोटे छोटे से टर्म है लेकिन बहुत ज़्यादा यूजफुल है, ट्रस्ट करना बच्चे लोग, बहुत ज़्यादा यूजफुल है। ये बहुत ज़्यादा यूज़ आपको आएंगे जब आप डिस्प्लेसमेंट के क्वेश्चन लगाओगे, डिस्टेंस के क्वेश्चन लगाओगे, वेलोसिटी के क्वेश्चन लगाओगे, स्पीड के क्वेश्चन लगाओगे, ये बहुत ज़्यादा ये सब सारी चीज़ें हेल्प करेंगी। हम जो वर्ड्स आपको बोले ना, चेंज इन पोजीशन, तो हमने कहा सर मोशन एग्जैक्टली है क्या? तो हम ये कह रहे हैं sir motion is change in, change in position. Motion क्या है भाई? Change in position. किसका पोजीशन, मतलब किसके पोजीशन में चेंज होना, तो ऑब्जेक्ट के, मतलब हम यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बात कर रहे हैं। ऑब्जेक्ट का मतलब कुछ भी हो सकता है, ऑब्जेक्ट कह लिया, पार्टिकल कह लिया, वो ऑब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, हम हो सकते हैं, आप हो सकते हैं, ठीक है, कोई भी, आपका कोई भी रिलेटिव हो सकता है, कोई भी यार, कोई भी, इस यूनिवर्स में हर एक चीज़ ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो motion is the change in position of an object with passage of time, important है, ठीक है, with passage of time. Time के साथ अगर उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन में चेंज हो रही है तो ही हम कहेंगे कि हाँ भाई ये जो ऑब्जेक्ट है ये मोशन में है। देखो पता है क्या, अभी जैसे आप कह रहे हो ना कि आप अपने लिए, या फिर अगर आप मेरे सामने अगर मान लो बैठ करके पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, हम आपको अगर देख पा रहे हैं, तो हम क्या कहेंगे कि भाई आप मेरे लिए कैसे हो, अभी आप मोशन में नहीं हो, आप रेस्ट में हो। क्यों? क्योंकि आप जहाँ पर बैठे थे, मान लो कि आपने दस बजे से दस, अ, पी एम से आपने पढ़ना स्टार्ट किया और बज गया बारह, इतने घंटे पढ़ते हो क्या आप लोग? ठीक पढ़ते होगे, मतलब चलो बारह पी एम हो गया, मतलब बारह एक, एक ए एम हो गया, ठीक है, रात के एक बज गए, ठीक है, मतलब दिन के एक बज गए, क्या बोले जाए, ठीक है। <laughs> तो अब मेरी बात सुनो, तो आपने टाइम तो बीत गया भाई, दस से जो है एक बज गया, लेकिन आपने अपनी जगह से उठे नहीं, तो हम क्या कहेंगे कि आप मेरे लिए कैसे हो, अगर हम भी बैठे हुए हैं तो आप मेरे लिए कैसे, बहुत ही थोड़ा सा ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स चीज़ है, बट समझो इस चीज़ को, है ना। हम, हम आपसे कहेंगे कि अच्छा ठीक है, आप जो है रेस्ट में थे, क्यों? क्योंकि आपने कोई भी टाइम के टाइम तो बीतता गया, लेकिन आपने अपने पोजीशन में चेंजेस नहीं किया, that's why you are in rest, ठीक है। मोशन और रेस्ट दो अलग-अलग फिनोमिना है जिनको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है और ये एक दूसरे से रिलेटेड है। अब देखो, अब मान लो एक आपका मित्र है जो समहाउ, समहाउ उसके पास इतना ज़्यादा सुपर नेचुरल पावर आ गया है कि वो मान लो चला गया है, अर्थ के ऑर्बिटल के बाहर चला गया है, वो स्पेस में चला गया है और वो आपको देख रहा है। हुँ? तो वो क्या कहेगा, क्या कहेगा, आप तो बैठे हो, आप तो बैठे हो, हम और आप दोनों साथ में बैठे गए, बैठ करके पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन जो आपका मित्र है ना वो कहेगा नहीं नहीं नहीं, तुम बैठे नहीं हो, तुम मूव कर रहे हो। <laughs> है ना, क्यों आ रही बात समझ ना, क्योंकि अब वो इस अर्थ को छोड़ करके बाहर चला गया है, वो स्पेस में है, वो देख रहा है कि अर्थ क्या कर रही है, मूव कर रही है। तो ऑब्वियस सी बात है भाई कि अगर अर्थ अगर मूव कर रही है तो आप भी क्या करोगे, आप भी तो मूव करोगे। आ रही मेरी बात समझ में? तो मोशन और रेस्ट बड़ी ही दो कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं। चलो इसको थोड़ा सा हम अभी हम लोग और समझेंगे लेक्चर में, अभी हम लोग और समझेंगे, don't worry, tension नहीं लेना, ठीक है। कैसे सर कैसे कह दिया, हम तो सर बैठे हुए थे। बिल्कुल आप अपने लिए बैठे हुए थे, आप मेरे लिए बैठे हुए थे, लेकिन अगर कोई एक ऐसा बच्चा जो इस अर्थ के बाहर चला गया, वहाँ से अगर आपको देख रहा होगा वो, तो क्या कहेगा, नहीं नहीं ये तो बैठा हुआ नहीं, ये तो मूव कर रहा है। चलो एक और एग्जांपल समझते हैं। जैसे मान लो आप दो बच्चे अगर गाड़ी में बैठे हुए हो, है ना, अपनी अपनी व्हीकल्स में बैठे हुए हो, मतलब दोनों एक गाड़ी में ऐसे बैठे हुए हैं, ठीक, बस में बैठे हुए हो, एक बच्चा यहाँ एक बच्चा यहाँ ऐसे बैठा है, ठीक। तो अब दोनों ही, ये मान लो व्हीकल अगर मूव कर रही है, तो ये दोनों ही बच्चे एक दूसरे के लिए कैसे होंगे, रेस्ट में होंगे। वो कहेगा अच्छा तुम बैठे हो, ये कहेगा नहीं, नहीं तुम भी बैठो, दोनों हम, हम दोनों हम दो, हम दोनों क्या है बैठे हुए। लेकिन मान लो अगर इसी कोई एक बच्चे को अगर मान लो बाहर खड़ा कर दो, ठीक है, जब वो अगर देखेगा इन दोनों बच्चों को तो क्या कहेगा, अरे तुम लोग दोनों तो मूव कर रहे हो, आ रही बात समझ में। लेकिन ये दोनों बच्चे क्या कहेंगे, नहीं हम लोग तो बैठे हैं, तुम मूव कर रहे हो। <laughs> है कि नहीं, ऐसा होगा ना। तो यही थोड़ा सा फिनोमिना है मोशन और रेस्ट का, दोनों ही एक दूसरे से रिलेटेबल है। तो मोशन आपको समझ में आया, मोशन क्या है, that means आपके पोजीशन में चेंज होना चाहिए। टाइम जैसे जैसे बीत रही है, टाइम के बीतने के साथ आपका मोशन, आ, आपका जो पोजीशन है वो चेंज होना चाहिए, है ना। ये याद रखो, पोजी-, चेंज इन पोजीशन, ये बहुत बड़ी चीज़ है, अभी बहुत ज़्यादा ये भी यूज़ होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ मोशन की। सोचो कितने टाइप्स के आपने मोशन पढ़े हैं क्लास नाइन्थ में। ये भाई थोड़ा सा क्लास नाइन्थ वाला है, बट थोड़ा सा उससे हाई लेवल का हम लोग जो है बात करेंगे। कितने टाइप के आपने मोशन पढ़े हैं? तो आपने सबसे पहले देखा कि अच्छा कोई ऑब्जेक्ट जो है वो एक सीधी अगर एक स्ट्रेट लाइन में अगर एक ट्रैवल करे, बात समझो, अगर एक स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करे तो क्या कहेंगे उसे, हम लोग बोलते हैं रेक्टिलीनियर मोशन। क्या बोलते हैं सर? Rectilinear motion. रेक्टिलीनियर का मोशन क्या मतलब हो गया कि अगर कोई ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, एक स्ट्रेट लाइन में क्या कर रहा है, ट्रैवल करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है, तो इस टाइप के मोशन को हम लोग क्या कहेंगे, रेक्टिलीनियर मोशन। That means हम ये कह रहे हैं कि when an object, when an object is moving along straight line, ठीक है, is said to be in rectilinear motion.
रेक्टिलिनियर मोशन आगे बात समझ में। फॉर एग्जांपल जैसे मान लो एक हाईवे है, ठीक है, और ये हाईवे है आपकी, और इस हाईवे पर क्या कर रही है, एक जो कार है वो मूव कर रही है। मेरे को कार बनाने नहीं आता, क्या बात है, ठीक, ये कार जो क्या कर रही है, ये मूव कर रही है, <laughs> ठीक है। तो ये इस टाइप की जो मोशन आपकी होगी वो क्या होगी, एक रेक्टिलिनियर मोशन होगी। एग्जाम्पल आ गया समझ में, ठीक है। एग्जाम्पल में आप क्या बोल सकते हो कि moving car in straight highway. देखो ये आपका पहला हो गया रेक्टिलिनियर मोशन। दूसरा, दूसरा, दूसरे टाइप का मोशन सोचो क्या हो सकता है। तो दूसरे टाइप का मोशन देखो कुछ ऐसा हो सकता है, मान लो अगर हम ये कह रहे हैं, आ, अब एक तो रेक्टिलिनियर मतलब स्ट्रेट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। अब मान लो क्या हो कि एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो सर्कुलर मतलब कि किसी सर्कल के अबाउट मूव कर रहा है। जैसे मान लो हमारी जो प्लैनेट है, है ना, वो सन के चारों तरफ क्या करती है, एक फिक्स्ड, एक फिक्स्ड ऑर्बिट में क्या करती है, रोटेट करती रहती है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, सर्कुलर मोशन कहेंगे, है ना। तो हम क्या कह रहे हैं, सर्कुलर मोशन। दूसरे टाइप का हमारा मोशन क्या होता है, सर्कुलर मोशन। अब ये सर्कुलर मोशन तो क्या बता सकते हो कि अगर कोई ऑब्जेक्ट क्या कर रही है, मूव कर रही है एक सर्कल के अलोंग, तो इस टाइप के मोशन को हम लोग क्या बोलते हैं, सर्कुलर मोशन बोलते हैं। जैसे कि हमारी जो अर्थ है वो सन के चारों तरफ रोटेट कर रही है, तो वो कैसा मोशन कर रही है, एक सर्कुलर मोशन कर रही है। लिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, लिख लोगे, बहुत ईजी सी चीज़ है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं थर्ड, थर्ड हम लोग बात करते हैं, देखो अच्छा सोचो और क्या हो सकता है। आपने कभी वो देखा है जैसे आपके जो हमारे जो पुराने टाइप के जो घड़ी होते हैं उसमें आप देखते हो कि उसमें जो पेंडुलम, एक पेंडुलम होता है, पेंडुलम क्या करता रहता है, ऐसे ऐसे चौबीस घंटे इधर से उधर इधर ये टुई टुई इस तरीके से, है ना। मतलब यहाँ पर ऐसे एक पेंडुलम लटका रहता है, पेंडुलम ये इस तरीके से इस तरीके से ऐसे ऐसे झूमता रहता है, ठीक है। तो ये इस, इस टाइप के मोशन को हम लोग क्या बोलते हैं, इस टाइप के मोशन को हम लोग बोलते हैं ऑसिलेटरी मोशन। क्या बोलते हैं सर, ऑसिलेटरी मोशन, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा टाइप का जो मोशन आएगा वो क्या होगा, oscillatory motion. Oscillatory, O double O S C I double L A होगा, ऑसिलेटरी मोशन। ऑसिलेटरी मोशन का मतलब क्या हुआ कि कोई ऑब्जेक्ट जो है, मान लो ये आपने फिर ऐसे भी देख लो कि आपने, आपने एक बड़ी सी रस्सी ली, छोटी सी मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं, एक छोटी सी रस्सी ली और उसमें नीचे पत्थर बांध दिया, ये रस्सी लिया और पत्थर बांध दिया। अब रस्सी को यहाँ से ऐसे हाथ से पकड़ लो, ठीक है, और पकड़ कर ऐसे ऐसे मूव कराओ तो क्या होगा, ये ऐसे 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 ऐसे, जिसको कहते हैं ना हिप्नोटाइज करना। अच्छा चलो ये वाला ठीक है वर्ड, हिप्नोटाइज वाला देखे होगा ना, सीन देखे होगा ना कभी मूवीज़ में, है ना। तो ये तो इस टाइप की जो मोशन होती है उसको हम लोग बोलते हैं ऑसिलेटरी मोशन। अच्छा देखो इसमें होता क्या है, इसमें एक, इसमें जो मोशन होता है, इसमें जो हमारी जो, जो मान लो ये जो पत्थर है, एक बार यहाँ गई, फिर एक बार यहाँ आई, फिर एक बार यहाँ गई, फिर एक बार यहाँ आई, मतलब कि वो फिक्स्ड पाथ को बार बार क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं टू एंड फ्रो। बात समझना, क्या बोलते हैं, टू एंड फ्रो। इस टाइप की जो मोशन हुई ना कि यहाँ पर गई, फिर यहाँ आई, फिर यहाँ गई, फिर यहाँ आई, तो इस टाइप को हम लोग बोलते हैं टू एंड फ्रो मोशन, या इसी का एक और नाम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं बैक एंड फोर्थ।
बैक एंड फोर्थ मोशन, ठीक है। तो बैक एंड फोर्थ मोशन अगर कोई ऑब्जेक्ट कर रहा है तो इस टाइप के मोशन को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑसिलेटरी मोशन बोलते हैं। अच्छा, ऑसिलेट, ऑसिलेटरी मोशन से एक और आपका मोशन निकल करके आता है vibratory motion, vibratory motion, okay. अब ये क्या बला है सर, वाइब्रेटरी मोशन क्या बला है? कोई बला नहीं है, ये आप डेली लाइफ में फील करते हो। आप फ़ोन यूज़ करते हो, कभी-कभी क्या होता है कि आप अपने फ़ोन को साइलेंट में कर देते हो ताकि किसी का फ़ोन आए और किसी को पता ना चले, बस आपको ही पता चले, ऐसा होता है ना, ठीक। <laughs> तो देखो, अच्छा कुछ लोग क्या होते हैं कि कुछ लोग वाइब्रेशन में कर लेते हैं, अरे बस में। तो <laughs> अगर जैसे देखो अब होता क्या है कि ऑसिलेट, ये आपने ऑसिलेटरी मोशन किया तो इसमें क्या है कि इसमें पार्टिकल बहुत ही ज़्यादा जो है डिस्प्लेसमेंट को कवर कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा डिस्टेंसेस को जो है कवर कर रहा है, लेकिन वाइब्रेटरी मोशन में ऐसा नहीं होता है। अब मान लो इसी को आप क्या करो कि ये जो ऑब्जेक्ट अभी जो यहाँ से यहाँ ऐसे चल रही थी, इसी, इसी पत्थर को अब अगर आप ऐसे बहुत ऐसे ऐसे अगर इस तरीके से अगर करो, समझ रहे हो, ये बात समझ पा रहे हो ना, मतलब कि अब देखो इसमें होता क्या है कि एग्जैक्टली हम ये कह सकते हैं, देखो यहाँ पर इसको हम लोग बोलते हैं एम्पलीट्यूड, ये जो है ना यहाँ से यहाँ तक ये जो डिस्टेंस ट्रेवल किया ना, इसको हम लोग बोलते हैं एम्पलीट्यूड। तो अगर किसी ऑब्जेक्ट का आप एम्पलीट्यूड बहुत ही छोटा कर दो, टू शॉर्ट कर दो, बहुत ज़्यादा छोटा कर दो, वाइब्रेट, वाइब्रेटरी मोशन कब मिलेगा कि जब मान लो कि इस तरीके से कोई अगर ऑसिलेटरी मोशन अगर क्रिएट हो रही है और इसमें जो अभी देखो इसमें अभी एम्पलीट्यूड है, एक वर्ड यूज़ करेंगे एम्पलीट्यूड, ठीक है, सब आप पढ़ोगे वेव्स वाले में सारी चीज़ें पढ़ोगे, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड टू शॉर्ट कर दिया जाए, बहुत ही छोटा कर दिया जाए। एम्पलीट्यूड का मतलब कि यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है इसको हम लोग बोल रहे हैं एम्पलीट्यूड। अभी एम्पलीट्यूड बहुत छोटा, अभी ऐसे ऐसे मूव कर रहा था, अब ऐसे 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 देखो, ये कर्सर को देखो इस तरीके से, इस तरीके से मूव करने लगे, तो इस टाइप के मोशन को हम लोग क्या कहते हैं, वाइब्रेटरी मोशन। यही तो होता है, आपका जो फ़ोन है वो फ़ोन जब वाइब्रेट करता है that means उसकी जो एम्पलीट्यूड है वो बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो जाती है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट, ठीक है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट, तो जिसकी वजह से आपकी जो मोबाइल है वो वाइब्रेट करने लगती है। उसमें और भी कुछ सारी चीज़ें मिलाई जाती हैं, ठीक है, वो बात की बात है, बट फिलहाल ये समझ में आ रहा है, है ना। तो इस टाइप से हम लोग जो है वाइब्रेटरी मोशन को, सॉरी वाइब्रेशन को हम लोग समझ सकते हैं या वाइब्रेटरी मोशन को समझ सकते हैं। तो वाइब ऑसिलेटरी मोशन से हमारा क्या निकला, वाइब्रेटरी मोशन निकला। बस इसमें होगा कि हो क्या गया कि ऑसिलेटरी मोशन में जो एम्पलीट्यूड था वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था, लेकिन वाइब्रेटरी मोशन में जो एम्पलीट्यूड था वो काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट था, बहुत ही छोटा था, ठीक। चलो, तो आपने मोशन के बारे में पढ़ लिया। नाउ हम लोग बात सब कर लेते हैं रेस्ट के बारे में। किसको नहीं पसंद है रेस्ट करना? किसको नहीं पसंद है भाई? सभी को पसंद है। खाना खाते हो, रेस्ट करते हो, मज़ा आ जाता है, नहीं मज़ा आ जाता है, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये सब नहीं करना चाहिए, ठीक है, पढ़ाई करते रहो। देखो देखो <laughs> रेस्ट की बात करते हैं, ठीक है बच्चे लोग। देखो रेस्ट, रेस्ट में क्या होता है, अब ऐसी बात है कि अगर आप टाइम के रिस्पेक्ट में, बात को ध्यान समझना, अगर आप टाइम के रिस्पेक्ट में अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर रहे हो तो हम क्या कहेंगे, आप कैसे हो, रेस्ट हो। और और, और क्या, कुछ नहीं, ये सब बात की बात है, फिलहाल जाने दो। <laughs> देखो हम क्या करें कि रेस्ट का मतलब क्या है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट अगर अपने टाइम के साथ चेंज, अपनी पोजीशन को चेंज नहीं कर रहा है, that means इसका मतलब है कि वो ऑब्जेक्ट कैसा है, रेस्ट में है ना। तो हम ये कहेंगे कि इफ ऑब्जेक्ट या कोई पार्टिकल, ठीक है, इफ ऑब्जेक्ट, हाँ क्या कहते हैं, does not move, does not change, does not change its position, does not change its position with respect to time is called, is called, uh, body at rest. तो हम क्या कहेंगे भाई, बॉडी कैसी आराम कर रही है, उसको छोड़ दो, उसको डिस्टर्ब नहीं करो, है ना। तो ये होता है रेस्ट का मतलब, है ना, does not change its position with respect to time, time के साथ उसने अपनी पोजीशन को नहीं बदला, ठीक। और रेस्ट और मोशन बहुत सारे लोगों के लिए अभी भी कंफ्यूजिंग वर्ड है, बट आपके लिए अब कोई कंफ्यूजन नहीं है। ये डिपेंड करता है, देखो एक बात हमेशा, अभी हम लोग आने वाले टॉपिक में अभी हम लोग पढ़ेंगे रेफरेंस पॉइंट, ठीक है, कि अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप देख रहे हो और आप बताना चाहते हो कि वो रेस्ट में है या मोशन में है, तो आपको एक रेफरेंस पॉइंट की ज़रूरत पड़ेगी। चलो फिलहाल अभी हम लोग ये रेफरेंस वाले पार्ट में समझेंगे फिलहाल, ठीक है, चलो कोई नहीं। तो आपको इतनी बात समझना है, जैसे मैंने आपको बस वाला एग्जाम्पल दिया था कि बच्चे हैं बस में जो है ट्रैवल कर रहे हैं, एक बच्चा बाहर खड़ा है, बाहर वाला बच्चा क्या कहेगा, ये दोनों तो जो है मस्ती से एकदम बढ़िया जो है मोशन कर रहे हैं, इतनी तेज़ गति से मोशन कर रहे हैं, हाँ। और वहीं दोनों बच्चे जो बस में जो बैठे हैं, वही दोनों बच्चे आपस में क्या बात करेंगे, हम लोग दोनों तो रेस्ट में हैं, ठीक है, हम लोग दोनों तो रेस्ट में हैं, है ना। अब वो बाहर वाले बच्चे को क्या कहेगा, वो दोनों जो बच्चे जो बस के अंदर रहेंगे, जिनकी बस मूव करती रहेगी, वो दोनों बस वाले बच्चे क्या कहेंगे कि अरे ये बच्चा मूव कर रहा है, लेकिन बच्चा मूव नहीं कर रहा है, बच्चे तुम मूव कर रहे हो, मतलब जो बस के अंदर है वो वाले बच्चे मूव कर रहे हैं, ठीक है, ओके, आ रही बात समझ में, ओके। एक छोटी सी और हेडिंग लगाओ, हम लोग कुछ बेसिक से कॉन्सेप्ट ही तो समझ रहे हैं। पॉइंट ऑब्जेक्ट है ना, तो ये एक पॉइंट ऑब्जेक्ट वर्ड आएगा, हम लोग इसको समझते हैं क्या है कॉन्सेप्ट ऑफ पॉइंट ऑब्जेक्ट, क्या चीज़ है ये पॉइंट ऑब्जेक्ट का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझते हैं, ठीक। देखो क्या है ये पॉइंट ऑब्जेक्ट। मान लो कि, अम, अभी आपके पास एक बड़ी सी लंबी सी ट्रेन आपके सामने ऐसे ऐसे गुजरी, ठीक, लंबी ट्रेन, ट्रेन वैसे लंबी होती है, ठीक है। अब मान लो ट्रेन ने अपने डिस्टेंस के कंपैरिजन में, मतलब कि अपनी लेंथ के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया है, हाँ? लेकिन आप अभी भी ट्रेन को अगर देख पा रहे हो तो क्या अभी भी, जैसे मान लो अभी आप यहाँ पर थे तो ट्रेन आपको जो है, आप यहाँ पर थे, ये मस्त होकर के पता नहीं कहाँ से ट्रेन को देख रहे थे और ये आपके बगल से ऐसे ट्रेन गुजरी, हम्म, इस तरीके से ट्रेन ऐसे ही गुजर रही है, ठीक है।
ठीक है, इसमें पहिए वहिए लगा लेना, बच्चे बन जाना थोड़ी देर के लिए, ठीक। अच्छा, अब मस्त जो है खड़े होकर के देख लो, आपने कहा ओ माई गॉड इतनी बड़ी ट्रेन है, अब वो जो मालगाड़ी होती है वो तो और ज़्यादा बड़ी होती है, अरे भाई जो कोयला वोयला होती है, ठीक है मालगाड़ी। देखो बात इधर समझो, तो ये ट्रेन आपके यहाँ से गुजरी, ठीक है ना, तो आपने कहा अच्छा सर सर इतनी बड़ी ट्रेन है, इतनी बड़ी जो है, अ, ट्रेन है जा रही है। अब मान लो ये ट्रेन जाते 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 बहुत ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल कर ली, लेकिन अभी आप, अभी भी आप क्या कर पा रहे हो, इस ट्रेन को अगर देख पा रहे हो समहाउ, तो क्या अभी भी ट्रेन आपको इतनी बड़ी दिखाई देगी? नहीं। क्या दिखाई देगी? इतनी छोटी सी दिखाई देगी, इतनी छोटी सी दिखाई देगी, ठीक है ना। तो ये जो छोटी सी जो चीज़, इतनी बड़ी जो ट्रेन, इतनी जो छोटी सी चीज़ दिखाई दी, तो इसी को हम लोग बोलते हैं पॉइंट ऑब्जेक्ट। इसका मतलब क्या है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट अपने साइज़ के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा डिस्टेंस अगर ट्रैवल कर ले, बात को समझो, अपने साइज़ के कंपैरिजन में बहुत ही ग्रेटर डिस्टेंस अगर वो ट्रैवल कर ले, तो अब वो जो ऑब्जेक्ट है हम उसको कंसीडर्ड करेंगे एज अ पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह। जैसे मान लो कि हम लोग, अ, अर्थ पर हैं और जब हम लोग किसी, अ, बहुत ही, अ, अपने से दूर एकदम जब स्टार को देखते हैं, तारे को देखते हैं, तो तारा हमें कैसा नज़र आता है? बहुत ही छोटा नज़र आता है। क्या सच में वो छोटा है? क्या सच में वो छोटा है? नहीं, सच में वो छोटा नहीं है, बट हमें ऐसा वो छोटा नज़र आ रहा है। क्यों? क्योंकि उसने अपने साइज़ के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया है, इस वजह से हमें वो स्टार क्या नज़र आ रहा है, छोटा नज़र आ रहा है। तो उस स्टार को हम लोग कंसीडर करेंगे एज अ पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह। क्लियर हुई बात? आगे बात समझ में? ठीक है। तो पॉइंट ऑब्जेक्ट को हम लोग दो तरीके से डिफाइन करेंगे, ठीक है। कैसे बोल सकते हैं, कैसे बोल सकते हैं? देखो पॉइंट ऑब्जेक्ट को हम लोग ऐसे बोल सकते हैं, ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। हम ये कह सकते हैं कि if the position of an object changes by distance much greater than, much greater than, much greater than, यार, much greater than its size, ठीक है, then object may be considered as, may be considered as point object. तो ऑब्जेक्ट को हम कैसा कंसीडर करेंगे? एज अ पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह हम इसे अब कंसीडर करेंगे, ठीक है। दूसरा डेफिनेशन मान लो अगर आप इतनी बड़ी नहीं लिखना चाहते, आप ऐसे कर लो, ये बता दो कि a point object, Point object is something, कुछ तो है, something which does not occupy, double C U P Y, ठीक है, ऑक्यूपाई एनी स्पेस हमारे लिए, मतलब अपनी मन की संतुष्टि के लिए हम तो ये कह रहे हैं कि उसने कोई भी स्पेस कंसीडर नहीं किया है। जैसे आप तारे को देखते हो, ऐसा लगता है कि तारा कितना छोटा है, वो कहाँ ज़्यादा स्पेस कंसीडर किया होगा, कहाँ ज़्यादा स्पेस जो है ऑक्यूपाई किया होगा स्पेस में, नहीं ना, बट ऐसा नहीं है, है ना। तो हम ये कह रहे हैं कि एक ऐसी ऑब्जेक्ट जो बहुत ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई नहीं कर पा रही है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पॉइंट ऑब्जेक्ट बोलते हैं। जैसे कि अर्थ से मान लो अगर आप मून को देख रहे हो तो मून आपके लिए क्या होगी, एज ए एक पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह होगी। आप अर्थ से अगर आप किसी स्टार को देख रहे हो तो स्टार क्या होगी, आपके लिए एक पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह होगी। मान लो कि अगर आप आ, किसी अदर स्टार पर चले गए और वहाँ से <laughs> ऐसा तो पॉसिबल अभी फ़िलहाल नहीं होगा आने वाले पता नहीं कितने सौ साल तक, बट मान लो ऐसा हो गया, आप अगर इतने ज़्यादा जीनियस बन गए, आपने ऐसी डिस्कवरी कर दी, ठीक है, तो क्या होगा कि अगर आप उस स्टार से जा कर के, मतलब उस, उस स्टार के जो भी उसके जो सराउंडिंग प्लैनेट्स होंगे उसके पे, उस पे जा कर के अगर आप अपने अर्थ को देखोगे, अर्थ तो वैसे दिखेगा भी नहीं, ठीक है, या फिर अपने अपने आप सन को देखोगे तो कैसा लगेगा, वो भी एक स्टार की तरह लगेगा ना। तो that means आपका जो सन होगा वो भी कंसीडर किया जाएगा एज अ पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह। क्लियर हुई बात? इतनी बात क्लियर हो रही है आपको? पॉइंट ऑब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, मज़ा आ रहा है? चैप्टर नंबर थर्ड में आप आ गए हो, अब मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? मज़ा आना चाहिए, अभी मज़ा आएगा, न्यूमेरिकल लगाओगे तब मज़ा आएगा। फिलहाल तो अभी तो थ्योरी समझो ना पहले केवल, है ना। चलो, तो पॉइंट ऑब्जेक्ट का मतलब समझ आ गया। अब हम लोग एक हेडिंग लगाते हैं, फ्रेश हेडिंग लगाते हैं, frame of reference. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है और बच्चों को बहुत ज़्यादा ये कंफ्यूज करता है। देखो हेडिंग पहले लगा लो, हम लोग बात करते हैं frame of reference की। ओके, देखो तो frame of reference की सर अगर हम बात करें, हमें पढ़ना है सर, क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है frame of reference. क्या है ये भला frame of reference क्या है? चलो देखो frame of reference की सिंपल सी बात है। देखो मेरी बात पहले समझो, ज़रूरत क्यों पड़ी, ठीक है, ज़रूरत क्यों पड़ी। जैसे मान लो हम ये कह रहे हैं कि इसको देखो कुछ ऐसे समझ लो, मान लो आपने कहा कि चलो हम जनरल एक ऐसा एग्जांपल लेते हैं जो आपकी डेली लाइफ से फैमिलियर हो, है ना। आप मान लो स्कूल जा रहे हो साइकिल से या बाइक से, जैसे भी जा रहे हो, ठीक है, तो आपके साइकिल की जो आ, जो स्पीड है, कुछ ऐसे बना लो भाई साइकिल अपनी, ठीक है, तो आपके साइकिल की जो स्पीड है वो मान लो मैंने कहा कि टेन मीटर पर सेकेंड है। ये आप हो, ये पहला पर्सन है, समझो frame of reference की ज़रूरत क्यों पड़ी ना, हम पहले तो फिलहाल अभी ये समझाना चाहते हैं आपको कि frame of reference की ज़रूरत क्यों पड़ी। एक दूसरा बच्चा है जो मान लो स्कूटी से जा रहा है, ठीक, ये बाइक, ये इसको बाइक दे देते हैं, ठीक है, ये मान लो बाइक से जा रहा है, मस्त बाइक चला रहा है, ये बढ़िया वाली बाइक है, नहीं कौन सी बाइक है बताओ, ठीक, तो <laughs> ये बाइक से जा रहा है और इसकी जो स्पीड है वो मान लो, अम, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड है, ठीक। चलो एक तीसरा बच्चा है बेचारा पैदल जा रहा है, ये घर से मार खाता हुआ, ठीक, ये पैदल जा रहा है, है ना। अब इसकी जो स्पीड है वो मान लो फाइव मीटर पर सेकेंड है, ठीक। तो ये कौन डिसाइड कर रहा है कि किसकी स्पीड कितनी है? इस बात पे आपने ध्यान दिया? हम्म, यही तो इंपॉर्टेंट है। चलो अगर मान लो ये बच्चा जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड की स्पीड से और ये बच्चा जा रहा है फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से, तो अगर आप इससे पूछो, अगर आप इससे पूछो कि भैया ये जो साइकिल वाला है वो कितनी स्पीड से गया, तो क्या बताएगा? इसकी तो स्पीड खुद ही फाइव मीटर पर सेकेंड है। तो ये क्या बताएगा कि देखो भाई साहब साइकिल वाले, तुम्हारी जो स्पीड है वो फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से तुम चल रहे हो। क्यों? क्योंकि हम भी फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से चल रहे हैं, तो भाई मेरी फाइव और तुम्हारी टेन, टेन में से फाइव गया फाइव। समझो बात को। तो इस बच्चे के लिए, इस बच्चे के लिए इसकी जो स्पीड है वो फाइव मीटर पर सेकेंड है और आगे की तरफ, ठीक। लेकिन अगर इस बाइक वाले से पूछो कि भैया बता दो इसकी स्पीड क्या थी, हम्म, तो ये क्या कहेगा पता है? ये ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड की स्पीड से, यानी कि इसकी, इसकी, इसकी मतलब इसकी जो स्पीड है वो इससे ज़्यादा है, तो इससे कहीं ज़्यादा आगे निकल जाएगा। और जब ये इस, इस बाइक पर जो बच्चा होगा, जब इस साइकिल वाले को जब देखेगा तो कहेगा यार तुम तो पीछे जा रहे हो। होगा कि नहीं ऐसा? ऐसा फील किए हो कभी कि आपको जब, आ, आप जब किसी गाड़ी को जब आप ओवरटेक करते हो तो जब आप उस पीछे वाली गाड़ी को जब आप देखते हो तो कैसा लगता है, वो गाड़ी किधर की तरफ जाती है, पीछे की तरफ जा रही है ना, तो उसकी भी स्पीड कुछ और हो जाएगी, होगी, लेकिन इसके लिए इस, इस वाले बंदे के लिए इसकी जो स्पीड होगी वो माइनस का टेन मीटर पर सेकेंड होगी। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हर एक पर्सन के लिए हर एक पर्सन की स्पीड जो है वो बदल जा रही है। इसका मतलब है कि हमें एक रेफरेंस पॉइंट की ज़रूरत पड़ रही है। अब किसी एक बच्चे को यहाँ पर फिक्स कर दो, एक चौथा बच्चा है, मान लो आप हो, आप, अच्छा आप यहाँ पर थे क्या, ठीक है, आप यहाँ से यहाँ आ जाओ, इस अपना, अपना वाला पोजीशन इसको किसी और को दे दो, ठीक। आप अब क्या आ जाओ, फिक्स हो जाओ, अब एक जगह पर एकदम फिक्स हो जाओ, ठीक है, एकदम ये एकदम गुस्सा वाला मुंह बनाकर एकदम फिक्स हो जाना है आपको, ठीक है। अब अगर हम आपसे पूछें ना कि इस वाले बच्चे की स्पीड कितनी है, तो आप बताओगे अगर आपके पास हाथ में, अगर हम आप, अगर हमने आपको एक, अ, स्पीड को मेज़र करने का अगर हम अपने, अ, अगर हमने आपको एक इंस्ट्रूमेंट दे दिया हो, तब आप कहोगे हाँ सर ठीक है, अब इसकी स्पीड फाइव मीटर पर सेकेंड है, ये बच्चा सही बोल रहा है, इसकी स्पीड ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड है, ये वाला बाइक वाला भी सही बोल रहा है, और ये जो बच्चा जो साइकिल से जा रहा है इसकी भी स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड है। क्यों हम ऐसा क्यों कह पा रहे हैं? जब ये फिक्स है अपनी जगह पर, जब ये मूव नहीं कर रहा है तब। तो क्या समझ में आया कि इन तीनों बच्चों की जो स्पीड अगर आपको लेनी है, कंसीडर करनी है, तो आपको एक रेफरेंस पॉइंट की ज़रूरत पड़ रही है। यहीं से कॉन्सेप्ट आया फ्रेम ऑफ रेफरेंस का। बात समझ रहे हो किसका, किसका कॉन्सेप्ट आया? फ्रेम ऑफ रेफरेंस का। मतलब कि आपको एक रेफरेंस पॉइंट चाहिए, बिना रेफरेंस पॉइंट के आप जो है गड़बड़ी कर दोगे, है ना। और ये वाली चीज़ें भी हम लोग पढ़ेंगे, रिलेटिव वेलोसिटी में पढ़ेंगे। रिलेटिव वेलोसिटी में इसका बहुत ज़्यादा यूज होगा, रिलेटिव वेलोसिटी फिलहाल, ठीक है। अच्छा, तो अब जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है ये तो समझाने वाली बात होगी कि आखिर एग्जैक्टली हमें समझना कैसे reference point, frame of reference को। अब देखो, अब एक, एक हम एक तरीके से और थोड़ा सा समझते हैं। ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस के अंडर में अभी चल रहा है, ठीक है। इसको हटाते हैं, इन, इन बाइक वाले भाई साहब को, इन सभी को हटाते हैं थोड़ा सा, ठीक। ये समझ में आया ना आपको? बताओ, फ्रेम ऑफ रेफरेंस यानी कि हमें एक रेफरेंस पॉइंट की जरूरत पड़ रही है। अब देखो, चलो एक और तरीके से समझते हैं कि और क्या है और जो हम कैसे समझ सकते हैं। मान लो, जैसे मान लो मैंने कहा कि आपका घर यहाँ पर है, ठीक, और एक आदमी ने आपसे, अंकल ने आपसे पूछा परेशान करने के लिए आपको कि अच्छा बताओ बेटा तुम्हारा स्कूल कहाँ है, ये सब कौन पूछता है यार, तुम्हारा स्कूल कहाँ है, ये कहाँ है, वो कहाँ है, ठीक है, तो आपका स्कूल कहाँ है। तो आपने बता दिया सर यहाँ सर ऐसी बात है, ये आपका होम है और यहाँ से मेरा जो स्कूल है वो पाँच किलोमीटर दूर है। कितनी दूर है? फाइव किलोमीटर। जो मेरा स्कूल है वो मेरे घर से पाँच किलोमीटर दूर है। अब देखो पाँच किलोमीटर यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है। बात समझ रहे हो क्या? हाँ बिल्कुल, है ना। तो आदमी हो जाएगा कंफ्यूज कि भाई पाँच किलोमीटर जाएँ किधर, तुम्हारे घर के नॉर्थ जाएँ, तुम्हारे घर के साउथ जाएँ, तुम्हारे घर के ईस्ट जाएँ, तुम्हारे घर के वेस्ट जाएँ, किधर जाएँ, नॉर्थ साउथ जाएँ, ईस्ट वेस्ट जाएँ, समझ रहे हो, किधर जाएँ भाई ना। तो यहाँ पर भी चीज़ें एग्जैक्ट डिफाइंड नहीं है। अब मान लो वही अगर बच्चा कहेगा कि ऐसा है सर, मेरा जो स्कूल है वो फाइव किलोमीटर नॉर्थ डायरेक्शन में है, ठीक है, किधर है, मेरे घर से फाइव किलोमीटर नॉर्थ डायरेक्शन में, तो सीधा सीधा चला जाएगा ना, फाइव किलोमीटर क्या होगा, एग्जैक्टली नॉर्थ डायरेक्शन में चला जाएगा, ठीक है। अब समझो, ये बात समझ में आ रही है, यानी कि हमें फ्रेम ऑफ रेफरेंस समझ में आ रहा है कि हमें किस लिए भी ज़रूरत है फ्रेम ऑफ रेफरेंस की। यानी कि ये जो, ये जो बीच वाला पॉइंट जो दिख रहा है ना, ये जो बीच वाला पॉइंट यानी कि आपके घर से स्कूल की जो डिस्टेंस है, तो ये जो पॉइंट जो आपका घर है वो एक हो गया फ्रेम ऑफ रेफरेंस का काम कर रहा है, ठीक। चलो इसको थोड़ा सा हम और अब मैथमेटिकल वे में समझते हैं, मतलब हमें जिस तरीके से समझना है चीज़ों को, जिस तरीके से हमें, हमें रिप्रेजेंट करना है, हम उस वे से समझते हैं। देखो तो हमने कहा कि भाई फ्रेम ऑफ रेफरेंस की इतनी बात आपको समझ में आ गई कि पार्टिकल की अगर पोजीशन को, एग्जैक्ट पोजीशन को अगर मेजर करना है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस से हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, तो हम लोग, अ, मेजर करते हैं क्या, हम लोग ये, अ, ऐसे क-, समझ लो कि to measure the position, to measure the position of particle. Particle की पोजीशन को मेजर करने के लिए हमें किसकी जरूरत पड़ी, फ्रेम ऑफ रेफरेंस की जरूरत पड़ी। अच्छा, फ्रेम ऑफ रेफरेंस अब ये बना किससे होता है, तो अच्छा अब ऐसी बात है, देखो अगर आप किसी पार्टिकल की अगर पोजीशन को अगर आप अगर मेजर कर रहे हो तो आपने क्लास टेंथ में पढ़ा था कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, पढ़ा था क्या? कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट का मतलब क्या होता है, मैंने आपको बताया है कई बार, एक्स कॉमा वाई। अगर नहीं पता है तो ये बात ध्यान रख लो, ये आपने मैथ्स में भी पढ़ा होगा। कोऑर्डिनेट का मतलब होता है एक्स कॉमा वाई, ठीक है, ये मतलब है कोऑर्डिनेट का। तो अब जैसे आपने क्लास टेंथ में केवल पढ़ा था, ये आपका होता था भाई वाई होता था और ये आपका होता था एक्स, ये तो पढ़ा था, और इधर आपका होता था एक्स डैश मतलब कि माइनस में, और इधर आपकी होती थी वाई डैश। मतलब आपने टू डी, आपने जो है टू डी अप, आपने टू डी पढ़ा था, है ना, मतलब एक्स वाई, अ, इस तरीके से आपने जो है चीज़ों को पढ़ा था। अब यहाँ पर हम थ्री डायमेंशनल की बात करेंगे, हम्म? मतलब कि यहाँ पर हम तीन एक्सिस लेंगे, मतलब एक हमारा होगा, एक देखो, एक हमारा वाई एक्सिस होगा, एक हमारा एक्स एक्सिस होगा और एक हमारा जेड एक्सिस होगा, ठीक है। जिस तरीके से जो वॉल की जो कॉर्नर होती है, आपका रूम है, आप रूम में बैठे हो, रूम के जो कॉर्नर होते हैं तो वो आपकी इस तरीके के डायमेंशन को शो करते हैं। ये मान लो वाई है, ये एक्स है, ये जेड है। अब देखो अगर ये एक्स है, अगर ये मान लो एक्स है तो इसका अपोजिट क्या होगा, एक्स डैश। अगर ये वाई है तो इसका अपोजिट क्या होगा, वाई डैश। ये समझ पा रहे हो। अगर ये जेड है तो इसका अपोजिट क्या होगा, जेड डैश, ठीक है ना। अच्छा, ये कुछ इस तरीके से मैंने आपको कभी बताया भी होगा, चलो ठीक है, इसको हम कभी थोड़ा सा और बता दें। मतलब तीन कॉर्नर आप समझ पा रहे हो, आपके रूम में जो तीन कॉर्नर है, कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट है ना, एक्स वाई जेड। अब देखो तो ये जो हमारा पॉइंट है इसको हम लोग बोलते हैं रेफरेंस पॉइंट, याद है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेफरेंस पॉइंट, ठीक है। तो इस X Y Z coordination system से, यानी कि अब हमारा ये किस टाइप का कोऑर्डिनेशन सिस्टम बना, ये हमारा X Y Z coordination system बना, ठीक है, X Y Z coordination system. X Y Z coordination system से हम किसी ऑब्जेक्ट की एग्जैक्ट पोजीशन को क्या करते हैं, मेज़र करते हैं। मतलब कहीं भी अगर, अ, पार्टिकल की अगर कहीं भी अगर पोजीशन है तो हम एक्स वाई जेड, अ, ये कोऑर्डिनेशन सिस्टम से क्या करते हैं, मेज़र करते हैं, ठीक है। अच्छा, और मैंने आपको बताया कि ये जो ओरिजिन है, मतलब बेसिकली आप लोग क्लास टेंथ में आपने इसको ओरिजिन पढ़ा था, तो इसी ओरिजिन को हम लोग यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, रेफरेंस पॉइंट बोल रहे हैं, ठीक है। बात समझो क्या बोल रहे हैं, रेफरेंस पॉइंट बोल रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब ऐसा समझो, इस चीज़ को थोड़ा सा ऐसा समझो कि मान लो, आ, तो देखो अभी अगर आप रेफरेंस जैसे ऐसे समझो, मान लो जैसे मैंने कहा कि, अ, मेरे को, अ, एक्स में चलना है वन किलोमीटर, ठीक है, तो आप एक्स में वन किलोमीटर चलोगे, वाई में आपको चलना है वन किलोमीटर, आपने जेड में कोई भी डिस्टेंसेस नहीं चली, आपने केवल एक्स में डिस्टेंस चला, आपने केवल वाई में डिस्टेंस चला, ठीक है, वन वन किलोमीटर, तो आपका कोऑर्डिनेट कितना हो गया, आप कहाँ पर पहुँच गए, आप यहीं पर तो पहुँच जाओगे, यहाँ पर आप पहुँच जाओगे ना, that means one comma one, ऐसे ही तो कोऑर्डिनेट को रिप्रेजेंट करते हैं। मान लो अगर आप जेड में भी चल लेते, वन किलोमीटर आप जेड में भी चल रहे थे, तो यहाँ पर क्या लिखते हैं, one comma one comma one, ये हो जाता, समझ रहे हो। अच्छा अब देखो, यानी कि ये आपका रेफरेंस, यानी कि आप, आप मतलब कि कोई भी पार्टिकल अगर इधर से उधर अगर मूव कर रहा है, समझ रहे हो, कोई भी पार्टिकल, मान लो एक पार्टिकल यहाँ था, पार्टिकल यहाँ आ गया, तो अभी आप क्या करोगे, आप अभी इसकी, अभी आप इसकी पोजीशन देखोगे, अच्छा ये पार्टिकल अभी यहाँ था, फिर ये यहाँ चला गया, तो फिर से अब ये यहाँ तो चला गया, लेकिन आप यहाँ से कंपेरिजन करोगे क्योंकि आपने इसको रेफरेंस पॉइंट माना है, ठीक है। तब आप बताओगे कि अच्छा अच्छा पार्टिकल जो है वो यहाँ से यहाँ तक मूव हो चुका है, यहाँ से यहाँ तक शिफ्ट हो चुका है, क्योंकि इसने अपनी पोजीशन को बदल दिया, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा है कि अब अगर हम इस रेफरेंस पॉइंट पर अब अगर हम एक क्लॉक को रख दें, क्या रख दें, क्लॉक को रख दें, तो अगर रेफरेंस पॉइंट पर अगर हम एक क्लॉक को रख देते हैं तो इसी को हम लोग बोलते हैं frame of reference. देखो अच्छा, क्लॉक पर रखने से फ़ायदा क्या हुआ, अगर आपने अभी क्लॉक नहीं रखा था तो अभी आप केवल क्या बता पा रहे थे, अभी आप केवल और केवल इसकी पोजीशन को बता पा रहे थे। लेकिन जैसे ही आपने यहाँ पर क्लॉक रखा, क्लॉक रखने का मतलब क्या है कि अब आपके पास टाइम है कि भाई ये पार्टिकल अभी एक, एक, एक मिनट पहले यहाँ पर था और ये दो से मतलब, अ, समथिंग अभी जो है दो सेकंड बाद वो यहाँ चला गया, मतलब अभी यहाँ पर था और उसको यहाँ से यहाँ तक जाने में दो सेकंड लगा। तो आप मेरे को ये बता दो, जब आपको टाइमिंग पता है, क्योंकि आप, आप, आप आपके रेफरेंस पॉइंट पर आपके पास क्लॉक भी है, तो अगर आप इस क्लॉक के हेल्प से आप अगर टाइमिंग अगर ब-, बता दे रहे हो कि इस पार्टिकल को यहाँ से यहाँ तक जाने में एक मिनट लगा या दो मिनट लगा या तीन मिनट, जितने भी मिनट लगे, तो क्या आप, आप इसकी स्पीड बता सकते हो, क्या आप आपकी, क्या आप इसकी वेलोसिटी बता सकते हो? बिल्कुल बता सकते हो, है ना। तो क्या है, क्लॉक रखने का क्या मतलब है कि अगर हम किसी रेफरेंस पॉइंट में, मतलब किसी पर्सन को रेफरेंस पॉइंट पर बैठा दें और उस पर्सन को साथ में एक क्लॉक दे दें, तो ये जो पूरा का पूरा जो हमारा सिस्टम बनता है इसी को हम लोग बोलते हैं frame of reference. हम्म, क्या बोलते हैं, बात समझ में आई, क्या बोलते हैं, frame of reference. तो frame of reference को देखो हम लोग ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि ऐसे कह लो कि if there is a clock to measure the time at origin, ठीक है, at origin, then this system, ये जो पूरा का पूरा जो सिस्टम है, कौन कौन सा सिस्टम, ये पूरा का पूरा सिस्टम, यानी कौन कौन सा system, there, uh, the system along with clock is called, is called frame of reference. नहीं आया समझ में, मज़ा नहीं आया, देखो मज़ा क्यों नहीं बता रहे हैं, देखो सिंपल से मेरी बात समझो। Frame of reference का मतलब क्या, frame of reference का मतलब क्या, frame of reference का मतलब ऐसे समझ लो कि कोऑर्डिनेशन सिस्टम, Coordination system plus clock at origin, that is called frame of reference. बस सिंपल सी बात है, एट ओरिजिन, ठीक है। कोऑर्डिनेशन सिस्टम है और ओरिजिन पर आपने क्या रख दिया, क्लॉक रख दिया है। कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन अगर मान लो क्लॉक नहीं है तो केवल और केवल आप कोऑर्डिनेशन सिस्टम से क्या बता सकते हो, किसी भी पार्टिकल की एग्जैक्ट पोजीशन कि हाँ भाई ये इस पोजीशन पर है, इस पोजीशन पर है, इस पोजीशन पर है, इस पोजीशन पर है। लेकिन अगर आपने कोऑर्डिनेशन, अगर आपने इसके ओरिजिन पर आपने क्लॉक रख दिया तो इस पूरे सिस्टम को मिलाकर के हम लोग क्या बोल देंगे, frame of reference. क्यों? क्योंकि अब यहाँ से हम उस पार्टिकल की स्पीड वगैरह सारी चीज़ों को मेज़र कर सकते हैं। बात समझ में आई आपको? नहीं आई बात समझ में? समझ में आ गई ना, इतनी बात समझ में आई। frame of reference का मतलब क्या, coordination system plus clock at origin, that is called frame of reference. क्या करते हैं यहाँ से, पार्टिकल की पोजीशन, पार्टिकल की स्पीड, पार्टिकल का जो चाल, स्पीड, वो सारी चीज़ें हम यहाँ से बता सकते हैं, ठीक। अब देखो जो हमारे frame of reference हैं वो बेसिकली दो तरीके के होते हैं। एक बात हमेशा ध्यान रखो frame of reference में कि आप जब भी किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी, स्पीड, अम, उसका जो है, जो भी आप उसका अगर डिस्प्लेसमेंट, मतलब डिस्प्लेसमेंट नहीं कह सकते, वेलोसिटी और स्पीड अगर आप उसकी बताना चाहते हो या ऑब्जेक्ट जो है वो रेस्ट में है या मोशन में है, तो आपको हमेशा एक रेफरेंस पॉइंट रखना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। अब आपको यहाँ से ये बात समझ में आएगी, ठीक है, कि एक वही एक बच्चा है, मान लो जैसे अभी आप लोग अपने बेड में बैठ करके स्टडी कर रहे हो, चेयर पर बैठ करके स्टडी कर रहे हो, है ना, तो मेरे लिए या आप अभी अपने घर वालों के लिए, जैसे अगर वो भी अगर रेस्ट में हैं तो क्या कहेंगे कि अच्छा ये मेरा बच्चा भी रेस्ट में है। लेकिन मान लो कि अब अगर आप व्हीकल में मूव कर रहे हो, ठीक है, अब कितनी बार एग्जांपल दे, मेरी बात समझ पा रहे हो ना, ठीक है, कितनी बार एक ही चीज़ को, मतलब ये बात थोड़ा सा समझो आप, ये आपकी डेली लाइफ से रिलेटेबल है, frame of reference की आपको ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, समझ रहे हो, ये आप, ये आप हर जगह रिलेटेबल है यार। देखो चलो इसको थोड़ा सा ऐसे भी समझो, आप पढ़ाई करते हो, मान लो कि घर में कुछ ऐसे पर्सन होते हैं जो आपको पढ़ाई करते हुए रेगुलर बेसिस पर देखते हैं, है ना, हाँ, तो कहते हैं ना हाँ हाँ ठीक ठीक, ये बच्चा पढ़ रहा है मेरा, पढ़ रहा है, पढ़ रहा है, ठीक है। कुछ ऐसे ही पर्सन होते हैं जो आपको रेगुलर बेसिस पर पढ़ाई करते हुए नहीं देख पाते हैं, आप पढ़ तो रहे होते हो लेकिन वो देख नहीं पाते, तो वो क्या कहते हैं, बट आप पढ़ रहे हो लेकिन वो क्या कहते हैं, अरे ये कहाँ पढ़ते हैं, तो दिन भर खेलता है इधर उधर चलता रहता है। तो समझ रहे हो इस बात को, यानी कि आपको एक रेफरेंस पॉइंट की, आपको अगर अपने आप को अगर डिफाइन करना है तो आपको एक रेफरेंस पॉइंट की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। चार तरह के लोग हैं, चार तरह की बातें करेंगे, ठीक, ये हम कहाँ जा रहे हैं, फिजिक्स में आ जाते हैं वापस, ठीक है। <laughs> तो that is the meaning of frame of reference. आपको किसी रेफरेंस की जरूरत पड़ेगी। बेसिकली यहाँ पर frame of reference का हम लोग जो यूज़ कर रहे हैं वो पोजीशन, स्पीड, वेलोसिटी से रिलेटेड हम लोग चीज़ों को लेकर के हम लोग करेंगे। अब देखो हमारा जो frame of reference होता है वो बेसिकली दो तरीके का होता है, ठीक। तो two types of frame of reference, ठीक, two types of frame of reference. पहला जिसको हम लोग बोलते हैं inertial frame of reference, inertial frame of reference. दूसरा हमारा होता है non inertial frame of reference, non inertial frame of reference. देखो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस को हम लोग समझते हैं, ठीक है। अच्छा, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस को समझने से पहले आ, चलो ये सब बातें हम आप, हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, अर्थ से रिलेटेड चीज़ों को भी समझा चुके हैं, है ना। चलो फिलहाल अभी ये अगर आगे आएंगे तो हम इनको आगे भी देखो देखेंगे। इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस को समझते हैं। देखो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस का मतलब क्या है कि ऐसा फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो न्यूटन्स लॉ को फॉलो करे, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ को फॉलो करे, ठीक है, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन को फॉलो करे, ठीक। तो इस टाइप के फ्रेम ऑफ रेफरेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस बोलते हैं ना। इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस हम हम लोग क्या बोल रहे हैं, यानी कि हम फर्स्ट की बात करते हैं। फर्स्ट हमने कहा कि which follow, बता रहे हैं इसका मतलब, एक मिनट रुक जाओ, रटना नहीं है, which follow Newton's law of motion, ठीक है। अच्छा देखो तो चलो इनर्शियल है ना, इनर्शियल से आपको याद आ रहा होगा कि न्यूटन्स का जो फर्स्ट लॉ था, न्यूटन का आपको फर्स्ट लॉ पता है? कितने बच्चों को पता है? बताना नहीं है, बस केवल खुद से क्वेश्चन करना है कि हाँ हमें पता है। देखो न्यूटन का जो फर्स्ट लॉ था जिसको हम लोग बोलते थे लॉ ऑफ इनर्शिया, यही बोलते थे ना। हम्म। इसका मतलब क्या था? फर्स्ट लॉ बेसिकली होता क्या था, न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या होता था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो तब तक मोशन में रहेगी जब तक कि उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया गया है, या फिर अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो तब तक रेस्ट में बनी हुई रहेगी जब तक कि उसके ऊपर कोई फोर्स नहीं लगाया गया हो उसको मूव कराने के लिए ना। तो हमारी जो ऑब्जेक्ट है, यानी कि अगर कोई ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है, अरे सॉरी मान लो अगर रेस्ट में है, वो कंटिन्यूअसली रेस्ट में ही रहे, है ना, तो हम कहेंगे कि ये हमारी जो ये जो ऑब्जेक्ट है वो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ को क्या कर रही है, फॉलो कर रही है। तो देखो इनर्शियल का मतलब यही होता है, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि जैसे मान लो अम, हम्म, देखो आपको फ्रेम ऑफ, अब अब इस न्यूटन फर्स्ट लॉ को अब फ्रेम ऑफ रेफरेंस से आपको कनेक्ट करके देखना है ना। आपने कहा कि सर आप एक कार में बैठे हुए थे, ठीक है, ये मस्त वाली कार थी, ठीक, पता नहीं कौन सी कार है ये, तो आप इसमें बैठे हुए थे, है ना, और ये कार जो है वो एक कांस्टेंट स्पीड से चली जा रही है। कैसे चली जा रही है? कांस्टेंट स्पीड का मतलब पता है ना आपको, I hope कि पता होगा, थोड़ी बहुत नाइन्थ वाली चीज़ें भी अप्लाई करनी है, ठीक है। तो जो कार की जो स्पीड है ना वो स्ट्रेट हाईवे पर है और कार जो है वो कांस्टेंट स्पीड के साथ चली जा रही है, है ना। अब अगर कार अगर कांस्टेंट स्पीड के साथ चली जा रही है, ऑब्वियसली बात है उसके ऊपर हम कोई फोर्स नहीं लगा रहे हैं जिसकी वजह से उसकी वेलोसिटी बदल जाए, हम उसके ऊपर कोई फोर्स नहीं लगा रहे जिसकी वजह से कार रुक जाए ना। तो अगर कार कांस्टेंट स्पीड से जा रही है, कांस्टेंट वेलोसिटी से अगर चली जा रही है, तो इस टाइप का जो मोशन, मतलब कि इस टाइप का जो frame of reference होगा, इस टाइप की हम अगर, अगर हम इस कार को अगर frame of reference मानते हैं और ये कार कंटिन्यूअसली कांस्टेंट स्पीड से अगर ट्रैवल कर रही है, तो हम कहेंगे कि हमारा ये जो frame of reference है वो एक इनर्शियल frame of reference है। क्यों? क्योंकि ये न्यूटन फर्स्ट लॉ को फॉलो कर रहा है ना, क्योंकि ये कांस्टेंट मोशन से क्या कर रही, मूव कर रही है। या फिर मान लो आपने कहा कि नहीं सर हम कार को मूव नहीं कराते, हम कार को छोड़ देते हैं, ऐसे रोक लेते हैं, एक सड़क पर हमें, हमें रोक लेना है, खड़ा कर लेना है, हाँ तो ठीक है। अगर कार आपकी कंटिन्यूअसली किसी जगह पर खड़ी है, ठीक, आप अगर किसी जगह पर खड़े हो, मान लो अगर हमने आपको, अगर हम आपने, हम, हमने आपको अगर frame of reference बनाया, तो आप frame of reference बन तो गए, लेकिन डिपेंड करेगा कि आप किस टाइप के frame of reference बने हो, आप इनर्शियल frame of reference हो या non inertial frame of reference. चलो आप इनर्शियल frame of reference बन सकते हो कब? जब आप कॉन्स्टेंटली किसी एक जगह पर खड़े हुए हो, फिक्स हो। कॉन्स्टेंटली क्या हो, अगर आप एक जगह पर फिक्स हो तो हम कहेंगे कि आप, आप जो frame of reference हो वो एक इनर्शियल frame of reference हो, क्योंकि आप न्यूटन फर्स्ट लॉ को फॉलो कर रहे हो। या फिर और आप कंटिन्यूअसली मूव कर रहे हो, कंटिन्यूअसली क्या कर रहे हो, मूव कर रहे हो, और आपके मूव करने की जो, अ, ब-, जो स्पीड है, जो वेलोसिटी है, वो मान लो 10 मीटर पर सेकेंड है, और चेंज नहीं होना चाहिए। अगर चेंज हुआ नॉन इनर्शियल, आगे बात समझ में, है ना। तो इस टाइप का जो frame of reference होता है वो हमारा क्या होता है, इनर्शियल frame of reference होता है। क्लियर होगी बात, ठीक है। नॉन इनर्शियल भी मतलब समझ में आ गया कि नॉन इनर्शियल का मतलब क्या होगा कि which do not follow Newton's law of motion, है ना। दूसरा वाला हम कह सकते हैं, दूसरा वाला क्या होगा कि which do not follow Newton's law of motion, Newton's law of motion को फॉलो नहीं करते हैं ना, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, non inertial frame of reference. मतलब कि मैंने आपको frame of reference बना तो दिया कि ऐसा कहा भाई, भाई साहब थोड़ा देखना यहाँ से तीन कार जो है वो पास होंगे और आपको उन तीन कार की जो है वेलोसिटी मेजर करनी है। मैंने आपको एक बढ़िया सा इंस्ट्रूमेंट दे दिया वेलोसिटी स्पीड उनकी मेजर करने के लिए, है, है ना। हमने आप पे, हमने आपको जो है ट्रस्ट करके एक दे दिया बढ़िया सा वेलो-, अ, इंस्ट्रूमेंट जो है मेजर करने के लिए दे दिया इन तीन कार की भाई कि भाई आप जो है खड़े रहना, आप जो है इनर्शियल frame of reference में रहना और इन तीनों कार की स्पीड मेरे को मेजर करके बताना, और आप भी लगे दौड़ने। <laughs> बात समझ रहे हो, आप भी क्या करने लगे, आप भी दौड़ने लगे और बड़े अजीब तरीके से दौड़ रहे हो, पहले कुछ पहले कुछ पहले कुछ पहले कुछ, इस तरीके से आप दौड़ने लगे ना। आपने अपनी दौड़ने की आपकी जो वेलोसिटी वो कंटिन्यूसली चेंज करते जा रहे हो, तो अब आप इनर्शियल नहीं रहे। क्यों नहीं रहे? क्योंकि आप न्यूटन लॉ को फॉलो नहीं कर रहे हो। क्यों नहीं फॉलो कर रहे हो? क्योंकि आप कंटिन्यूसली अपनी पोजीशन को चेंज, मतलब अपने आप मोशन को चेंज कर रहे हो, तो इसलिए आप non inertial frame of reference की कैटेगरी में आओगे, ठीक है। इसका मतलब कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वेरिएबल स्पीड से अगर मूव कर रहा है, ठीक है, है ना, अगर मूव कर रहा है वेरिएबल स्पीड के साथ, तो हमारा वो कैसा कहलाएगा, एक non inertial frame of reference कहलाएगा। ये बात क्लियर हुई, इतनी बात क्लियर है, ओके। अच्छा देखो यहाँ से बच्चे लोग एक बात और समझना, जैसे आपने इनर्शियल और नॉन इनर्शियल के बारे में आपने पढ़ा ना, तो कभी-कभी होता क्या है, जैसे अर्थ से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। जैसे मान लो ये आपकी अर्थ है, कुछ इस तरीके से आपकी ये अर्थ है, ठीक है, और आप अर्थ में मान लो हम लोग ऐसे अर्थ में इसके ऐसे यहाँ पर रहते हैं ना, इस तरीके से ऐसे यहाँ पर रहते हैं, ठीक है। तो अब मान लो अगर हम ये कह रहा है, देखो अर्थ बेसिकली दो तरीके की मोशन करती है, आपको पता है, earth has two types of motion. पहला क्या है कि जो एक सन के चारों तरफ क्या करता है, मान लो कि अगर ये सन है तो ये क्या करेगा, ये अर्थ जो है इस सन, सन के चारों तरफ क्या करेगा, चक्कर भी लगाता है और साथ ही साथ ये अपने एक्सिस पर स्पिन भी करता रहता है। बात को समझो। तो अगर हम किसी अर्थ पर किसी, मान लो कि अगर हम अर्थ पर अगर आप हो, ठीक है, तो हमने आपको एक अगर रेफरेंस, हम, हमने आपको अगर एक रेफरेंस, अ, मतलब अगर हमने अगर आपको बनाया है, frame of reference अगर हमने बनाया है, ठीक है, तो किसके लिए, अर्थ से बाहर की चीज़ों को ऑब्जर्व करने के लिए। जैसे आप किसी स्टार को ऑब्जर्व कर रहे हो, किसी मून को ऑब्जर्व कर रहे हो, है ना, अपने अर्थ के मून को ऑब्जर्व कर रहे हो, सन को ऑब्जर्व, अ, जो है आप जो है ऑब्जर्व कर रहे हो, तो यानी कि आप जो frame of reference हो, है ना, अगर आप अर्थ पर अगर आप हो, क्योंकि देखो अब अर्थ की जो, अब अर्थ तो खुद क्या कर रही है, रोटेट कर रही है, ठीक है, लेकिन अर्थ अपने भी एक्सिस पर क्या कर रही है, अपने एक्सिस पर भी क्या कर रही है, स्पिन कर रही है। तो जिसकी वजह से आप अगर अर्थ के बाहर की चीज़ों को अगर आप देखोगे, है ना, ऑब्जर्व अगर आप करोगे, तो आपको हम क्या मानेंगे, as a non inertial frame of reference मानेंगे, क्योंकि आपकी जो मोशन है वो आपकी कंटिन्यूसली चेंज हो रही है। देखो अगर केवल ऐसे मूव करते तब तो ठीक था, आप एक कांस्टेंट मोशन से मूव करते, ठीक है, लेकिन अच्छा इसमें भी क्या है कि इसमें भी यहाँ पर जब आप जैसे यहाँ पर आओगे तो आपकी यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक जाने की जो स्पीड है वो बढ़ जाती है। तो इसका मतलब हुआ कि अगर हम अर्थ पर किसी पर्सन को अगर हम एक रेफरेंस अगर, अ, कंसीडर कर रहे हैं और हम उसको किसी बाहर अर्थ के बाहर की ऑब्जेक्ट को अगर ऑब्जर्व करने के लिए बोल रहे हैं, तो उस पर्सन को यानी कि जो अर्थ पर है उस पर्सन को हम कैसा, अ, ट्रीट करेंगे, as a non inertial frame of reference की तरह ट्रीट करेंगे, non inertial frame of reference. ये बात समझना, ठीक है, है ना। अर्थ पर किसी पर्सन को हमने frame of reference माना है और हम उसको बोल रहे हैं किसी बाहरी चीज़ को ऑब्जर्व करो, उसकी स्पीड बताओ, तो वही वो खुद भी तो मूव कर रहा है और एक वेरिएबल स्पीड से मूव कर रहा है। अर्थ पर अगर आप खड़े हो तो आप मूव कर रहे हो और आप एक वेरिएबल स्पीड से मूव कर रहे हो, तो आप जो होगे किसी बाहर अर्थ से बाहर के ऑब्जेक्ट के लिए आप एक नॉन इनर्शियल की तरह एक्ट करोगे। लेकिन, लेकिन अगर दो बच्चे अर्थ पर ही हैं, ठीक है, तो इन अगर हम एक बच्चे को अगर मान लो एक बच्चा अगर रेस्ट में भी है, भले ही आप अर्थ पर रेस्ट में हो और हम आपसे कह रहे हैं कि भाई आप जो है किसी ऑब्जेक्ट को बाहर को देखो, बट आप रेस्ट में हो, लेकिन आप अगर आप बाहर की अगर आप ऑब्जेक्ट को देख रहे हो, जैसे मून को देख रहे हो, तो आप non inertial frame of reference के उससे देख रहे हो, ठीक है, पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हो। लेकिन मान लो दो बच्चे अगर अर्थ पर हैं, और हमने कहा कि एक बच्चा मूव कर रहा है और एक को हमने रेस्ट रख दिया है, तब ये वाला जो बच्चा होगा वो अर्थ के रिस्पेक्ट में हम इसको कैसा मानेंगे, as a inertial frame of reference मानेंगे। बात को समझना, अगर दोनों चीज़ें, अगर दोनों ऑब्जेक्ट अर्थ पर ही होंगे तब, ठीक है। बट एक्चुअली में होता क्या है कि हम जितनी भी चीज़ें अपनी डेली लाइफ में ऑब्जर्व कर रहे हैं वो सारी की सारी कैसी हैं, नॉन, मतलब हम लोग एज अ एक non inertial frame of reference होकर के चीज़ों को हम क्या करें, ऑब्जर्व कर रहे हैं। अब ऐसी बात है, हम मूव तो कर रहे हैं, है ना, भले ही हमें ये समझ में नहीं आ रहा है कि हम लोग नहीं मूव कर रहे हैं, भाई हम लोग बैठे हैं, बट अर्थ हमारी क्या कर रही है, मूव कर रही है। हरी बात समझ में ना, ये बात समझना, ठीक है। तो दो बातें यहाँ से कंक्लूजन क्या निकली कि अगर आप अर्थ पर हो, अपने रूम में बैठे हो और, अ, रूम में बैठ करके आप मून को देख रहे हो, तो आप उस समय कैसे स्टेट में हो, आप non inertial frame of reference में हो, ठीक है। आप अपने रूम में बैठे हो, ठीक है, और आपका एक भाई है जो कि रूम में इधर उधर इधर उधर इधर उधर घूम रहा है, उसका कल एग्जाम है, तो आप उसको अगर देख रहे हो तो आप इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में इसको देख रहे हो। क्लियर है बात? तो बात ध्यान रहेगी, तो बात ध्यान रहेगी। ओके, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, देखो टाइप्स ऑफ, अ, वो मोशन की, है ना, मतलब हम लोग इसमें ये बात करेंगे one dimensional motion, two dimensional motion, इस टाइप की हम लोग मोशन की क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं, ठीक है। हेडिंग लगा लो, क्या लगाना है आपको, one dimensional, two dimensional and three dimensional motion. और आपका ये चैप्टर क्या है, आपका ये चैप्टर है one dimensional motion. तो फिलहाल हम लोग समझते हैं कि वन डायमेंशनल में अगर हमें चलना होगा तो कैसे चलेंगे, टू डायमेंशन में चलना होगा तो कैसे चलेंगे, और थ्री डायमेंशन में किसी अगर पार्टिकल को मूव करना होगा तो वो कैसे मूव करेगा। चलो देखो समझते हैं। देखो जी लोग बात समझते हैं हम लोग यहाँ पर एक, एक नेक्स्ट हम लोग टर्म समझते हैं motion in one two and three dimension, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं one dimensional motion की। सिंपल सी बात है, one dimensional motion का मतलब क्या हो सकता है, खुद सोचो आप, थोड़ी देर के लिए आप खुद सोचो कि अगर कोई बॉडी या मतलब कि मान लो आप अगर केवल अगर एक आप स्ट्रेट लाइन में अगर डायरेक्शन एक, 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 एक स्ट्रेट डायरेक्शन में अगर आप मोशन कर रहे हो तो इस टाइप की मोशन आपकी क्या कहलाएगी, one dimensional motion कहलाएगी। समझ रहे हो, मतलब कि आप केवल इस तरीके से ट्रेवल कर रहे हो, है ना। देखो कहने का मतलब क्या है कि the motion of object is said to be one dimension if only of three coordinate. देखो बेसिकली तीन कोऑर्डिनेट होते हैं, हमने फ्रेम ऑफ रेफरेंस को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने क्या किया था, हमने थ्री कोऑर्डिनेट हमने लिया था, मतलब थ्री कोऑर्डिनेट हमने सिस्टम लिया था। तो तीन कोऑर्डिनेट में से केवल और केवल ओनली वन, है ना, केवल अगर हम एक को यूज़ करें तो इस टाइप का मोशन हमारा क्या कहलाता है, one dimensional motion कहलाता है, ठीक है। तो only one of three coordinate specifying the position of object changes with time. जैसे कि हमारी जो मतलब इसमें होता क्या है कि ऑब्जेक्ट हमारी क्या होती है कि स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है। देखो फॉर एग्जाम्पल बहुत ईजी है, कुछ नहीं करना है। जैसे आपको आपके, आपके पास पता है केवल, अ, जो है आपको जो है तीन, अ, बेसिकली एक्स वाई जेड हमारी तीन एक्सिस हमें लेनी है, बट क्या कह रहा है कि तीन में से केवल एक एक्सिस पर क्या करे, मूव करे। वो या तो एक्स एक्सिस हो सकती है, वो या तो वाई एक्सिस हो सकती है, वो या तो जेड एक्सिस हो सकती है। तो मान लो कि हमने ये एक्स एक्सिस ले लिया, ठीक है। सपोज करते हैं थोड़ी देर के लिए कि अभी हमारी जो ऑब्जेक्ट है वो हमारी मान लो अभी इस वाले पोजीशन पर है, ओ वाले पोजीशन पर है, ठीक है। थोड़ी समय बाद मान लो जो है वो पी वन पोजीशन पर आ गई, पी पी मतलब हमारा पोजीशन को शो कर रहा है, और फिर आफ्टर सम टाइम लेटर ये पी टू पोजीशन पर आ गई। तो अगर हम ये कहें कि मान लेते हैं अब इसकी पहले पोजीशन कहाँ थी, तो ये थी एक्स वन, उसके बाद आफ्टर टी टाइम लेटर अब इसकी पोजीशन कहाँ हो गई, ये हो गई एक्स टू। जो भी आप डिस्टेंस लेना, ये बात ध्यान रखना, आप हमेशा अपने रेफरेंस पॉइंट से ले रहे हो, ठीक है। तो देखो जो पोजीशन में चेंजेस हो रहा है, बात को समझो थोड़ा सा, जो पोजीशन में चेंजेस हो रहा है वो केवल और केवल एक ही डायरेक्शन में हो रहा है, एक ही डायमेंशन में हो रहा है, केवल एक्स एक्सिस में हो रहा है, बोलो हो रहा है ना। तो इस टाइप के मोशन को हम लोग क्या कहते हैं, one dimensional motion कहते हैं। मतलब तीन में से केवल और केवल एक एक्सिस को या एक डायमेंशन को अगर हम चूज़ करें, वो या तो एक्स हो सकता है, वो या तो वाई हो सकता है, वो या तो जेड हो सकता है। समझ रहे हो मेरी बात? तो हमने एक्स एक्सिस को लिया है और ये केवल एक ही डायमेंशन में, देखो भाई एक डायमेंशन का मतलब क्या है, जैसे लेंथ, अगर आप चल रहे हो तो केवल आप, आप जो है केवल लेंथ के अकॉर्डिंग चलो, या फिर अगर आप विड्थ के अकॉर्डिंग चल रहे हो तो आप केवल विड्थ में चलो, ठीक है ना। आपको केवल एक ही डायमेंशन में चलना है, ये आपको काम करना है, ओके। तो that is the meaning of one dimensional motion. Represent कैसे करते हैं ये इंपॉर्टेंट है। तो आपको ओवरऑल पूरे चैप्टर में वन डायमेंशनल टाइप के ही मोशन देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट अगर हम बात करें अपने टू डायमेंशनल मोशन की बात करें, तो टू डायमेंशनल मोशन का मतलब सेम वही कहानी, टू डायमेंशनल मोशन का मतलब हम यहाँ पे अब क्या वर्ड यूज़ करेंगे, देखो सेम वही डेफिनेशन होगा, बस यहाँ पर क्या आ जाएगा, only dimension if only two of the three coordinate, मतलब कि थ्री कोऑर्डिनेट में से अगर हम केवल दो कोऑर्डिनेट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मतलब हम दो कोऑर्डिनेट के अलॉन्ग चल रहे हैं। जैसे मान लो ये आप जिस रूम में बैठे हो वो आपकी रूम बेसिकली जो है वो क्या बताती है, एक लेंथ बताती है, और रूम की क्या होती है, एक विड्थ होती है, एक हाइट भी होती है। तो फिलहाल तो हम केवल क्या चल रहे हैं, हम लेंथ में भी चल रहे हैं और विड्थ में भी चल रहे हैं। तो इस टाइप की हमारी जो मोशन होगी वो क्या कहलाएगी, टू डायमेंशनल मोशन कहलाएगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे देखो ये हमारा है कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक, ये मान लो हमारी एक्स एक्सिस है और ये हमारी वाई एक्सिस है, ठीक है, ये कैपिटल एक्स मान लो, ये कैपिटल वाई मान लो, ओके, कैपिटल वाई है। अब मान लो आपने कहा कि सर अभी हमारी जो पार्टिकल थी वो मान लो यहाँ पर थी, ओके, और समहाउ ये ट्रैवल करते करते मान लो ये यहाँ पर आ गई, ठीक। मान लो कि इस पार्टिकल का जो पोजीशन है वो मान लो पी वन है, अब पार्टिकल दूसरे पोजीशन पर आ गई, मान लेते हैं ये पी टू पोजीशन पर आ गई। बात को समझना। तो अगर हम कहें सर कि ये जो पार्टिकल है, ठीक है, पी वन जो उसकी जो पहली पोजीशन है, है ना, तो पहली पोजीशन में उसने एक्स में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, कंसीडर करते हैं यहाँ से उसने चलना स्टार्ट किया, इसका रेफरेंस पॉइंट है, यहाँ से इसने चलना स्टार्ट किया, तो कंसीडर कर लेते हैं कि पहली बार उसने एक्स वन डिस्टेंस चली एक्स एक्सिस में, ठीक है।
और वाई एक्सिस में उसने जो है वाई वन, देखो वाई, वाई ये हमारा वाई है ना, ये वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो वाई एक्सिस मान लो यहाँ तक, यानी कि वाई एक्सिस में उसने वाई डिस्टेंस चला है, ठीक, एक्स वन डिस्टेंस चला और ये वाई वन डिस्टेंस चला इस पोजीशन पर पहुँचने के लिए, ठीक। तब हम इस पोजीशन को कहते हैं X one comma Y one. इस वाले पोजीशन को हम लोग क्या कहेंगे, पार्टिकल अभी जिस पोजीशन पर है उस पोजीशन को हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, X one comma Y one. अब ये कह रहा है कि नहीं, पार्टिकल जो है वो अपना पोजीशन चेंज कर लिया। अब देखो, अब अगर चेंज कर लिया तो देखो अब ये एक्स टू में कहाँ आ गया, एक्स टू में ये आ गया यहाँ पर। That means अब जो पार्टिकल है वो अपने रेफरेंस पॉइंट से फिर से कितने दूर हो गया, मान लेते हैं वो एक्स टू डिस्टेंस पर चला गया। और वाई में कहाँ चला गया, तो देखो वाई में जाने के लिए आपको यहाँ पर ऐसे जाना पड़ेगा, तो वाई में ये यहाँ पर आ गया है, that means something कुछ थोड़ा सा ऐसे ऊपर, ये आपका हो गया वाई टू। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, किसी भी पार्टिकल के पोजीशन को रिप्रेजेंट करते हैं। थोड़ा सा ऊपर है, ध्यान रखना, ये यहाँ तक है और ये थोड़ा सा यहाँ तक है, ठीक है, इस तरीके से आ रही बात समझ में। तो इस तरीके से हमने टू dimensional motion को भी हमने समझ लिया कि टू dimensional motion बेसिकली हमारा किस तरीके से। अच्छा देखो एक बात याद रखनी है, जैसे कि अगर आप टू dimensional motion का देखो, जैसे हम लोग एग्जांपल लें तो हमारी जो सन है, मतलब आ, हमारी जो अर्थ है सन के चारों तरफ जो मूव कर रही है वो हमारी एक टू dimensional motion को रिप्रेजेंट कर रही है। ध्यान रखना है कि सर्कुलर मोशन में जितनी भी हमारी ऑब्जेक्ट होती हैं वो हमारी टू dimensional motion को रिप्रेजेंट करती हैं, ठीक है। अगर कोई चीज़ फ्री स्टेट में अगर स्पेस में उड़ रहा है, स्पेस पर कहने का मतलब कि हमारे एटमॉस्फेयर में अगर कोई चीज़ अगर उड़ रहा है, अगर आप भी अगर उड़ रहे हो, जैसे प्लेन उड़ रहा है, काइट अगर आप उड़ाते हो, प्लेन उड़ता है, प्लेन चलता है ना, उड़ता है, ठीक है, तो इन सब की जो मोशन होती है वो थ्री डायमेंशनल होती है। बात समझ रहे हो? जैसे आपके सामने अगर कोई अगर मच्छर उड़ करके आ रहा है, ठीक है, मक्खी अगर उड़ रही है, तो उनकी जो मोशन होती है वो थ्री डायमेंशनल मोशन होती है। स्पेस में अगर वो मोशन कर रहे हैं तो थ्री डायमेंशन। बट अगर कोई चीज़ अगर सर्कुलर मोशन है, ठीक है, तो सर्कुलर मोशन में जैसे कि हमारा जो अर्थ है वो सन के चारों तरफ जो राउंड लगाता है वो हमारा एक टू dimensional motion है। तो I hope आपको टू dimensional motion समझ में आया, जिसमें हम केवल और केवल टू डायमेंशन का यूज़ करेंगे। पार्टिकल को रिप्रेजेंट करने के लिए हम टू डायमेंशन में चलेंगे कि हमारा टू डायमेंशनल मोशन हो गया। तो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं थ्री डायमेंशनल मोशन की। लिख पा रहे हो ना, ये सारी चीज़ें आप लिख रहे हो ना, नोट डाउन कर रहे हो ना। देखो थ्री डायमेंशनल मोशन की बात करते हैं। अब थ्री डायमेंशनल मोशन का मतलब क्या हुआ भाई, कि अब ऐसा ए, मतलब एक ऐसी कंडीशन जिसमें हम तीनों ही क्या कर लें, डायमेंशन को यूज़ कर लें, है ना। The motion of object is said to be three dimensional if all the three coordinates specifying its position changes with time. हम अब तीनों डायमेंशन को देखो इंक्लूड कर रहे हैं, देखो कैसे। तो डायमेंशन हम चेंज भी कर सकते हैं थोड़े समय के लिए। मान लो कि ये हमारी जो है, ये हमारी है वाई, ये हमारी है जेड और ये हमारी एक्स है, ठीक। ये हमारी थ्री डायमेंशन कोऑर्डिनेट सिस्टम को क्या कर रही है, रिप्रेजेंट कर रही है। अब मान लो आपने कहा कि आपका कोई एक पार्टिकल है यहाँ पर है एक्स, सपोज करना यहाँ पर एक्स है ना, यहाँ पर, ठीक है, और ये पार्टिकल तीनों डायमेंशन में मूव करके पहुँचा है। यहाँ तक कैसे पहुँचा है, तीनों डायमेंशन में मूव करके यहाँ तक पहुँचा है। और यहाँ तक मान लेते हैं कि इसकी जो पोजीशन है वो मान लो पी वन है, कि पोजीशन क्या है अभी पी वन है, और ये मूव करके चला आया यहाँ पर, पी टू पोजिशन पर आ गया, ठीक। तो अब अगर इस पार्टिकल की अगर आप कोऑर्डिनेट सिस्टम को अगर आप रिप्रेजेंट करना चाहो तो कैसे करोगे? देखो ये आपने कहा सर ये आपकी जेड है, ये आपकी वाई है, ये आपकी एक्स है। अच्छा, तो पार्टिकल जो है वो एक्स एक्सिस में एक्स वन डिस्टेंस चला होगा, वाई एक्सिस में वाई वन डिस्टेंस चला होगा, जेड एक्सिस में जेड वन डिस्टेंस चला होगा। तो मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, अब देखो एक्स एक्सिस ऐसे है ना, ध्यान से मेरी बात को समझना, ध्यान से समझना, आपको यहाँ पर पहुँचना है। तो पार्टिकल देखो यहाँ पर हमारी रेफरेंस पॉइंट है, पार्टिकल यहाँ से चलना स्टार्ट किया, कौन सी एक्सिस में? एक्स एक्सिस में। तो एक्स एक्सिस ऐसे है ना भाई, तो हम ऐसे चलेंगे। मान लो यहाँ तक चला, एक्स वन डिस्टेंस चला यहाँ तक, ठीक, यहाँ तक उसने एक्स वन डिस्टेंस चला। अब यहाँ पहुँच गया, तो अब यहाँ से वो अब वाई में चलेगा, हम्म, एक्स के बाद कहाँ चलेगा? वाई में चलेगा। तो वाई देखो, वाई एक्सिस ऐसे है ना, तो आपको भी ऐसे ही चलना है। वाई वन यहाँ तक पहुँच गया, ठीक। उसके बाद अब उसको जेड वन, अब उसको जेड एक्सिस में चलना पड़ेगा। तो जेड एक्सिस देखो कैसे इस तरीके से है ना, तो अब वो ऐसे ही चलेगा। जेड एक्सिस में चलने का मतलब क्या, कुछ ऐसे ही तो चलेगा वो, ये बात आप समझ पा रहे हो। तब जा कर के वो कहाँ पहुँचा, पी वन पोजीशन पर पहुँचा। तो इसलिए हम इसका, इस कोऑर्डिनेट का नाम देते हैं X one comma Y one comma Z one. ये बात आ रही समझ में। सिमिलरली अब आपने कहा कि सर ऐसा है, वो मूव करते करते कहाँ चला गया, वो जो है पी टू पोजिशन पर चला गया। तो पी टू पोजिशन का मतलब क्या, अब हम फिर से रेफरेंस पॉइंट से देखेंगे, तो फिर से अब हम रेफरेंस पॉइंट से एक्स टू पोजीशन चलेंगे, क्योंकि पोजीशन उसने चेंज कर लिया ना। तो एक्स टू पोजीशन मान लेते हैं कि एक्स टू पोजीशन यहाँ तक आ गया, एक्स टू पोजीशन यहाँ तक आ गया, ठीक है। अब यहाँ से वो कहाँ जाएगा, फिर वाई एक्सिस में चलेगा। तो वाई एक्सिस देखो, अब वाई एक्सिस कहने का मतलब कि वाई एक्सिस पर ये फॉल तो हो रहा है यहाँ पर, तो अब यहाँ से ये वाई टू डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी वाई वन चल चुका है, तो वाई टू ही तो करेगा। फिर यहाँ से वो Z one, sorry Z two distance travel करेगा, कितनी डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, जेड टू। तब जाकर के फाइनली हम इस पॉइंट को बोलते हैं X two comma Y two comma Z two, ठीक है। तो ये रिप्रेजेंट करने का तरीका है, है ना। जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया भी है कि अगर आपकी जो है, अ, फ्लाइंग काइट, ठीक है, ये आपकी एक थ्री डायमेंशनल मोशन को शुरू करेगी। या फिर मान लो अगर आप बलून अगर उड़ा रहे हो, एयर में बलून अगर उड़ा रहे हो, तो वो बलून जो है वो भी आपकी एक थ्री डायमेंशनल मोशन को शो करेगी। या फिर अगर मान लो एरोप्लेन अगर उड़ रहा है स्पेस में, तो वो भी आपकी क्या करेगी, एक थ्री डायमेंशनल मोशन को रिप्रेजेंट करेगी। एंड आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, ठीक है। आप मेरे को कमेंट करके बताओगे सर समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। बस आपको देखते जाना है, जल्दी जल्दी नोट्स को बनाते जाना है, यही है। जब तक थ्योरी नहीं पढ़ोगे ना तो थोड़ा सा जो है न्यूमेरिकल का फिर देखो कॉन्सेप्ट जो है क्लियर नहीं होगा। तो यहाँ तक बेसिक सी थ्योरी थी। इसके बाद फिर हम लोग अपना स्टार्ट करेंगे स्पीड, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, मज़ा आ जाएगा, है ना। ऐसा नहीं है कि स्पीड वेलोसिटी नहीं, नहीं सर मैंने तो सर पढ़ा है नाइन्थ वाला, ना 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 ना, भूल से भी स्किप नहीं करना, वरना फिर जो है पछताओगे, फिर कहोगे सर समझ में नहीं आ रहा है, स्किप कर दोगे तो, ठीक है। तो फिलहाल वीडियो को हम लोग रखते हैं यहीं तक, और जैसा भी आपको ये वीडियो लगा है आपको मेरे को कमेंट करके बताना है कि सर मेरे को ये चीज़ समझ में आई है या नहीं आई है, मैंने इसका नोट्स बना लिया या नहीं बनाया, जैसा भी होगा आप अपना फीडबैक जरूर देना है, ठीक है। चलो बच्चे लोग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ाई करते रहो और अपना ख्याल रखो।